नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका studyforcivilservices में। यदि studyforcivilservices के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए।
दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से हम लोग geography के मोस्ट इंपॉर्टेंट Facts देखने वाले हैं। ये पूरा लिस्टिंग का वीडियो है। इससे पहले हमने साइंस और हिस्ट्री को ऐसे ही कवर किया है। रिवीजन के पर्पज से ये सीरीज चलाई जा रही है और geography कॉन्सेप्ट का सब्जेक्ट है। यहाँ पे कॉन्सेप्चुअल जो चीज़ें हैं वो अगर आपकी क्लियर नहीं है तो आप गलतियाँ करेंगे। तथ्य आपने कितने भी रटे हो लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर होना ही अनिवार्य है। और आजकल प्रश्नों के इसी प्रकार के पूछे जाने की प्रवृत्ति बढ़ी है। upsc तो पहले से ही पूछता रहा है, upsc उसी की नकल करता है तो वो पीछे पीछे चल रहा है। तो upsc की एक बुराई यह है कि वो अपनी पिछली आदतों को छोड़ना नहीं चाहता है, तो वो तथ्यों को भी साथ में लेकर चलता है। मतलब कुछ आपको कॉन्सेप्ट भी देखना होगा और कुछ तथ्यों को भी अपना क्लियर करके रखना होगा। तो पहले कॉन्सेप्ट आप एनसीईआरटी से कवर करिए और उसके बाद इस वीडियो के माध्यम से जितने भी फैक्ट हैं उन्हें एक साथ देख लीजिए। ये पढ़ने का सही तरीका है। अगर आप सीधे-सीधे इन्हें रटना शुरू कर देंगे तो बड़ी दिक्कत आएगी, आपको कुछ भी याद नहीं हो पाएगा। तत्काल में लगेगा कि सब याद हो गया है और वहाँ जब जाएँगे या सुबह ही सब कुछ भूल जाएगा और आप कहेंगे कि geography बेवफा है। तो geography बेवफा कतई नहीं है, पढ़ने का तरीका आपका सही होना चाहिए। आइए देखते हैं, ये बाइलिंगुअल है, दोनों भाषाओं में आपको दिखाई देगा। और अगर पेड कोर्सेज ज्वाइन करने हो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, नंबर दिए हैं, उस पर संपर्क कर लीजिएगा। और ये जो फ्री वाला टेलीग्राम का ग्रुप है, इसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट पिक्स वगैरह शेयर की जाती हैं, तो फायदेमंद है, जुड़े रहिए। देखिए आगे चलते हैं, यहाँ से स्टार्ट होता है, असली बात यहाँ से शुरू होती है। भारत के 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, ये तो आप जानते ही हैं, अगर नहीं जानते हैं तो जान लीजिए। और इसमें यहाँ वही चीज़ इंग्लिश में दी हुई है कि 28 स्टेट्स हैं और 8 जो है वो यूटीज़ हैं। राज्यों के नाम दिए हैं यहाँ लिस्ट में, राजधानी का नाम दिया है, नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स दिए हुए हैं और स्क्वायर किलोमीटर में एरिया दे रखा है। साथ में देश के कुल क्षेत्रफल का ये कितना परसेंट कवर करते हैं, मतलब ये राज्य क्षेत्रफल के आधार पे वो दिया हुआ है। तो आइए देखते हैं, पहले राजस्थान है, देश का क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा राज्य। राजधानी है जयपुर, ये आप जानते ही हैं। जिलों की संख्या 33 है और क्षेत्रफल स्क्वायर किलोमीटर में अगर देखा जाए तो 3,42,239 स्क्वायर किलोमीटर इतना टोटल एरिया है। अब ये देश के क्षेत्रफल का कितना कवर करता है तो सबसे ज्यादा 10.41% इतना ये पूरा घेरता है। इसके बाद मध्य प्रदेश को देखिएगा तो मध्य प्रदेश में पहले छत्तीसगढ़ जुड़ा हुआ था, लेकिन बाद में ये अलग हो गया। तो अभी जो वर्तमान में एमपी की संरचना है उसमें राजधानी है भोपाल, ये आप देख लीजिए, राजधानी है भोपाल और जिलों की संख्या है 52। कुछ लोग यहाँ पे 55 और 53 और न जाने कितना बता रहे हैं। तो वर्तमान की जो स्थितियां हैं उसमें 52 जिले ही हैं। ये कांग्रेस और बीजेपी की जो सरकार की अदला बदली हुई है उसकी वजह से थोड़ी कंफ्यूजन पैदा हो गई है। जिलों के प्रस्ताव आए थे लेकिन अभी कुछ घोषणा नहीं हुई है आधिकारिक तौर पे, तो वर्तमान में इतने ही है। और क्षेत्रफल की अगर बात की जाए तो ये स्क्वायर किलोमीटर में 3,08,255 है और देश के कुल क्षेत्रफल का ये कितना कवर करता है, 9.37%, ये आप देख रहे हैं। उसके बाद महाराष्ट्र को देखिए तो महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई, जिलों की संख्या है 36। क्षेत्रफल की अगर बात करें स्क्वायर किलोमीटर में तो टोटल एरिया इसका है 3,07,713 और देश के कुल क्षेत्रफल का ये कितना कवर करता है तो 9.36% इतना ये पूरे इंडिया के एरिया का कवर करता है। इसके बाद आंध्र को देखिए तो आंध्र का विभाजन हुआ था और उसी से तेलंगाना अलग हो गया। तो पहले आंध्र की राजधानी हैदराबाद हुआ करती थी, लेकिन अभी जो हैदराबाद है वो तेलंगाना की राजधानी हो गई है, लेकिन तत्काल के तौर पे काम चलाने के लिए या कामकाज को सुचारू रूप से बनाए रखने के लिए हैदराबाद से ही काम चल रहा है। जो घोषित राजधानी यहाँ की है, विधायी राजधानी जो नीचे लिखा हुआ है, ये लेजिस्लेटिव कैपिटल है, अमरावती है, ये बाद में भी रहेगी और अभी भी है। और उसके बाद देखिए एग्जीक्यूटिव कैपिटल को, तो ये विशाखापत्तनम है, और जो जुडिशियल कैपिटल है वो कुरनूल है। तीनों को याद रखिएगा, मतलब जो लेजिस्लेटिव कैपिटल है वो अमरावती है, जो एग्जीक्यूटिव कैपिटल है वो विशाखापत्तनम है, और जो जुडिशियल कैपिटल है वो कुरनूल है। तीनों ही आंध्र के लिए है। और यहाँ जिलों की संख्या है तेरह और क्षेत्रफल कम हो गया तेलंगाना के अलग होने के बाद, तो कितना बचा है एक लाख साठ हज़ार दो सौ पाँच स्क्वायर किलोमीटर। और यहाँ ये देश के क्षेत्रफल का अब कितना कवर करता है, तो चार दशमलव आठ सात प्रतिशत मात्र इतना ही कवर करता है। अब इसके नीचे तेलंगाना को होना चाहिए था, लेकिन यूपी आ गया है, कोई बात नहीं, तेलंगाना को हम लोग बाद में देख लेंगे। देखिए यूपी की राजधानी है लखनऊ और जिले हैं पचहत्तर। यहाँ अगर एरिया की बात करें तो एरिया भी अच्छा खासा है, हालांकि जनसंख्या के हिसाब से कम ही कहा जाएगा। तो दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस स्क्वायर किलोमीटर ये टोटल एरिया है। और देश के क्षेत्रफल का हम कितना कवर करते हैं, तो सात दशमलव तीन दो प्रतिशत इतना कवर करते हैं। इसके बाद गुजरात को देखिएगा, तो गुजरात की राजधानी है गांधीनगर, जिले हैं तैंतीस और क्षेत्रफल कितना है, तो ये है एक लाख छियानवे हज़ार चौबीस, इतना पूरा टोटल स्क्वायर किलोमीटर में एरिया है। देश के पूरे क्षेत्रफल का ये कितना कवर करता है, तो पाँच दशमलव नौ छः प्रतिशत ये इतना घेरता है। इसके बाद कर्नाटक है, कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है, पहले बंगलौर नाम था, अभी बेंगलुरु हो गया है। तो जिलों की संख्या तीस है और एरिया अगर देखा जाए तो एक लाख इक्यानवे हज़ार सात सौ इक्यानवे ये टोटल है स्क्वायर किलोमीटर में। देश के क्षेत्रफल का ये कितना कवर करता है, तो पाँच दशमलव आठ तीन इतना ये कवर करता है। इसके बाद ओडिशा को देखिएगा तो ओडिशा की भुवनेश्वर है राजधानी, यहाँ जिलों की संख्या तीस है। एरिया को अगर देखा जाए तो एक लाख पचपन हज़ार सात सौ सात इतना स्क्वायर किलोमीटर में इसका टोटल एरिया है। देश के कुल क्षेत्रफल का ये कितना कवर करता है, तो चार दशमलव सात तीन प्रतिशत इतना घेरता है। इसके बाद छत्तीसगढ़ को देखिए तो छत्तीसगढ़ की जो राजधानी है वो नया रायपुर है, इसे आप देख रहे हैं। और सत्ताईस यहाँ पर जिले हैं और क्षेत्रफल की अगर बात करें तो एक लाख पैंतीस हज़ार एक सौ इक्यानवे ये टोटल स्क्वायर किलोमीटर में एरिया है। चार दशमलव एक एक प्रतिशत ये पूरे देश के क्षेत्रफल का कवर करता है। ये छत्तीसगढ़ है जो कि मध्य प्रदेश से अलग हुआ है। उसके बाद तमिलनाडु को देखिए, पहले ये पूरा एरिया एमपी के साथ जुड़ा हुआ था। इसके बाद देखिए तमिलनाडु, इसकी राजधानी है चेन्नई, जिले हैं सैंतीस और यहाँ क्षेत्रफल की अगर बात करें तो एक लाख तीस हज़ार अट्ठावन स्क्वायर किलोमीटर ये टोटल एरिया है और तीन दशमलव नौ पाँच प्रतिशत ये पूरे देश के क्षेत्रफल का प्रतिशत के हिसाब से कवर करता है। बिहार को देखिए तो बिहार में जब झारखंड जुड़ा हुआ था तो इसका क्षेत्रफल अच्छा खासा था, लेकिन उसके निकलने के बाद कम हो गया है, तो कितना बचा है। राजधानी है पटना, जिले हैं अड़तीस और क्षेत्रफल देखिए चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर इतना बचा हुआ है।
दो दशमलव आठ छः प्रतिशत ये देश का कवर करता है। उसके बाद पश्चिम बंगाल, कोलकाता इसकी राजधानी है, तेईस जिले हैं और क्षेत्रफल इसका है अट्ठासी हज़ार सात सौ बावन। बंगाल एक ज़माने में कितना बड़ा था, अभी जब विभाजन होते होते ये स्थिति पैदा हुई है, मतलब वेस्ट बंगाल की जो कंडीशन है उसमें अगर आप देखें तो क्षेत्रफल कितना बचा, अट्ठासी हज़ार सात सौ बावन और दो दशमलव छः नौ प्रतिशत ये पूरे देश के एरिया का कवर करता है। इसके बाद अरुणाचल प्रदेश को देखिएगा, पूर्वी छोर देश का, तो ईटानगर इसकी राजधानी है, छब्बीस जिले हैं और क्षेत्रफल देखिए ये है तिरासी हज़ार सात सौ तिरालीस स्क्वायर किलोमीटर, इतना टोटल एरिया है। देश के कुल क्षेत्रफल का ये कितना कवर करता है तो दो दशमलव पाँच चार। इसके कुछ हिस्सों पर चीन अपना दावा करता रहता है, लेकिन चीन को चिल्लाने दीजिए, हमारा जितना है वो हमारा ही रहेगा। इसके बाद झारखंड, झारखंड की राजधानी है रांची, चौबीस है जिले और यहाँ पे जो क्षेत्रफल आप देख रहे हैं वो है उन्यासी हज़ार सात सौ चौदह स्क्वायर किलोमीटर, दो दशमलव चार दो प्रतिशत ये टोटल देश के एरिया का कवर करता है। झारखंड कहाँ से अलग हुआ है? बिहार से। उसके बाद मतलब ये है कि इतना सारा एरिया पहले बिहार में जुड़ा हुआ था। उसके बाद असम को देखिए, तो असम की राजधानी है दिसपुर और यहाँ जो जिलों की संख्या है वो है तैंतीस, अठहत्तर हज़ार चार सौ अड़तीस स्क्वायर किलोमीटर ये टोटल एरिया है। और यहाँ अगर देखा जाए कि ये देश के क्षेत्रफल का कितना कवर करता है तो दो दशमलव तीन आठ प्रतिशत इतना कवर करता है। इसके बाद हिमाचल को देखिए तो हिमाचल की राजधानी है शिमला और बारह जिले हैं यहाँ पे, पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर ये टोटल एरिया है। एक दशमलव छः नौ प्रतिशत ये पूरे देश के एरिया का कवर करता है। उत्तराखंड को देखिए, ये यूपी से अलग हुआ है, तो देहरादून इसकी राजधानी है, तेरह जिले हैं, पचपन हज़ार चार सौ तिरासी स्क्वायर किलोमीटर इतना ये टोटल कवर करता है पूरे आ, मतलब एरिया के हिसाब से। और देश के क्षेत्रफल का कितना कवर करता है तो एक दशमलव छः दो प्रतिशत इतना घेरता है। इसके बाद पंजाब को देखिएगा तो पंजाब की राजधानी है चंडीगढ़, बाईस यहाँ पे जिले हैं टोटल और यहाँ देखिए पचास हज़ार तीन सौ बासठ ये आपका टोटल एरिया है, एक दशमलव पाँच तीन प्रतिशत ये पूरे देश के क्षेत्रफल का कवर करता है। हरियाणा यानी हिंदी भाषी जो क्षेत्र है यहाँ का, मतलब राज्य है, ये अलग राज्य हो गया, तो चंडीगढ़ यहाँ राजधानी है, बाईस जिले हैं और चौवालीस हज़ार दो सौ बारह ये आप देख रहे हैं, चौवालीस हज़ार दो सौ बारह स्क्वायर किलोमीटर ये टोटल एरिया है। एक दशमलव तीन चार प्रतिशत ये पूरे देश की, देश के क्षेत्रफल का या देश की जमीन का कवर करता है। उसके बाद केरल को देखिए, सबसे पढ़ा लिखा राज्य, तिरुवनंतपुरम इसकी राजधानी है, चौदह यहाँ पे जिले हैं, अड़तीस हज़ार आठ सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर इसका टोटल एरिया है और देश के कुल क्षेत्रफल का ये एक दशमलव एक आठ प्रतिशत घेरता है। इसके बाद पूर्वोत्तर की ओर चलते हैं तो मेघालय, मेघालय की राजधानी है शिलांग और इसमें जो जिलों की संख्या है वो ग्यारह है। क्षेत्रफल की अगर बात करें तो बाईस हज़ार चार सौ उनतीस स्क्वायर किलोमीटर ये टोटल एरिया है। देश के कुल क्षेत्रफल का ये एक दशमलव छः आठ प्रतिशत, ये ऊपर वाला है, एक दशमलव छः आठ प्रतिशत कवर करता है। और उसी के नीचे आप देख रहे हैं मणिपुर को, तो मणिपुर की राजधानी है इम्फाल, यहाँ आप देख रहे हैं, और जिलों की संख्या है सोलह। क्षेत्रफल अगर देखा जाए तो बाईस हज़ार तीन सौ सत्ताईस और यहाँ अगर देखें देश के कुल क्षेत्रफल का ये कितना घेर रहा है तो जीरो दशमलव छः सात प्रतिशत इतना घेरता है। इसके बाद मिजोरम, तो मिजोरम की जो राजधानी है वो है आइजोल और यहाँ जिलों की संख्या है आठ। क्षेत्रफल अगर देखें तो इक्कीस हज़ार इक्यासी स्क्वायर किलोमीटर ये टोटल एरिया है। देश के कुल क्षेत्रफल का ये कितना कवर करता है तो जीरो दशमलव छः चार प्रतिशत ये घेरता है। उसके नीचे नागालैंड है, तो नागालैंड की राजधानी है कोहिमा, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, और जिलों की संख्या है ग्यारह। क्षेत्रफल अगर देखें तो सोलह हज़ार पाँच सौ उन्यासी ये स्क्वायर किलोमीटर में टोटल एरिया है। और उसके बाद देश के कुल क्षेत्रफल का ये कितना परसेंट है तो जीरो दशमलव पाँच जीरो परसेंट है। उसके बाद त्रिपुरा को देखिए, अगरतला इसकी राजधानी है, आठ जिले हैं, दस हज़ार चार सौ इक्यानवे ये टोटल स्क्वायर किलोमीटर में क्षेत्रफल यानी एरिया है और जीरो दशमलव तीन एक प्रतिशत ये पूरे देश के क्षेत्रफल का घेरता है। सिक्किम को देख लीजिए, इसकी राजधानी है गंगटोक, चीन से ये छिनते छिनते बचा, मतलब भारत ने इसे अपना लिया। तो गंगटोक इसकी राजधानी है, चार जिले हैं, सात हज़ार छियानवे ये आप देख रहे हैं, तो इतना इसका स्क्वायर किलोमीटर में टोटल एरिया है और देश के क्षेत्रफल का ये कितना घेरता है तो जीरो दशमलव दो एक प्रतिशत ये घेरता है। उसके बाद गोवा, गोवा की राजधानी है पणजी, यहाँ सिर्फ दो जिले हैं और क्षेत्रफल भी काफ़ी कम है, तीन हज़ार सात सौ दो स्क्वायर किलोमीटर ये टोटल एरिया है और देश के क्षेत्रफल का ये कितना कवर करता है तो जीरो, जीरो दशमलव एक एक प्रतिशत इतना घेरता है। इसके बाद अंत में है तेलंगाना, हैदराबाद इसकी आधिकारिक राजधानी है और तैंतीस यहाँ पर जिले हैं और अच्छा खासा इसका क्षेत्रफल है, कितना है तो एक लाख चौदह हज़ार आठ सौ चालीस इतना पूरा इसका एरिया है। तीन दशमलव चार नौ प्रतिशत ये पूरे देश के क्षेत्रफल का घेरता है। इतना हमने देखा। आंध्र से ये अलग हुआ तो आंध्र छोटा हो गया और ये बड़ा, बड़े साइज का निकल गया। यहाँ तक हमने राज्यों को देखा है। अभी जो यूनियन टेरिटरीज हैं यानी यूटीज हैं देश की, केंद्र शासित प्रदेश, उनकी संख्या है आठ, उन्हें हम देखने जा रहे हैं। तो यहाँ जो नीचे टेबल बनी हुई है इसमें एक तरफ यूटी का नाम दिया है, राजधानी दी हुई है यानी कैपिटल है, नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स हैं और एरिया इन स्क्वायर किलोमीटर वो दे रखा है। तो आइए देखते हैं। पहले है अंडमान निकोबार, तो इसकी राजधानी पोर्ट ब्लेयर है, जिलों की संख्या तीन है, क्षेत्रफल आप देख रहे हैं आठ हज़ार दो सौ उनचास है। उसके बाद चंडीगढ़, यहाँ राजधानी चंडीगढ़ ही है, जिलों की संख्या एक है और क्षेत्रफल की अगर बात करें तो एक सौ चौदह स्क्वायर किलोमीटर में इसका टोटल एरिया है। दादरा नगर हवेली और दमन दीव, पहले क्या था ये दोनों अलग-अलग थे लेकिन इसको गृह मंत्रालय के द्वारा एक में मर्ज कर दिया गया है। तो अब ये एक साथ जुड़कर एक यूटी का निर्माण, मतलब इसमें पहले दो केंद्र शासित प्रदेश हुआ करते थे, तो फिलहाल एक ही है। दादरा नगर हवेली और दमन दीव, तो इसकी जो राजधानी है वो कंबाइंड रूप से दमन है और इसमें जिलों की संख्या है तीन और क्षेत्रफल की अगर बात की जाए तो छह सौ तीन स्क्वायर किलोमीटर इसका टोटल एरिया होता है। इसके नीचे देखते हैं तो दिल्ली आ गई, दिल्ली की राजधानी दिल्ली ही रहेगी और क्या हो सकती है, तो जिलों की संख्या है ग्यारह और क्षेत्रफल आप देख रहे हैं एक हज़ार चार सौ तिरासी स्क्वायर किलोमीटर ये टोटल इसका एरिया है। लक्षद्वीप एक अरब सागर का द्वीपीय क्षेत्र और भारत का ये हिस्सा है, आप जानते ही हैं। तो कावारत्ती इसकी राजधानी है, एक जिला है और बत्तीस इसका स्क्वायर किलोमीटर में टोटल एरिया है, कितना कम है आप देख सकते हैं। उसके बाद पुडुचेरी, तो पुडुचेरी की राजधानी पुडुचेरी ही है, जिलों की संख्या चार है, चार सौ बानवे स्क्वायर किलोमीटर इसका टोटल एरिया होता है। जम्मू कश्मीर और लद्दाख पहले एक में थे, अभी दोनों को अलग-अलग करके केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दे दिया गया है। तो जो केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या बढ़ी थी वो जब दमन दीव और दादरा नगर हवेली को अलग-अलग कर दिया गया, माफ कीजिएगा एक में मर्ज कर दिया गया, तो वो घट गई फिर से और वापस आठ हो गई।
तो यहाँ देखते हैं जम्मू कश्मीर और लद्दाख। श्रीनगर जम्मू की राजधानी है, मतलब जम्मू कश्मीर की, यहाँ आप देख रहे हैं। और 22 यहाँ पे जिले हैं और क्षेत्रफल की अगर बात करें तो पचपन हज़ार पाँच सौ अड़तीस स्क्वायर किलोमीटर में ये टोटल एरिया है। और लद्दाख इससे अलग हो गया, इसका एरिया ज़्यादा है। यहाँ पे लेह इसकी राजधानी है, दो जिले हैं और एरिया कितना है, एक हज़ार, एक लाख चौहत्तर हज़ार आठ सौ बावन स्क्वायर किलोमीटर ये टोटल एरिया है। इतना हमने देखा, यहाँ तक हमने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की पूरी संरचना को देखा, वहाँ पे जिलों की संख्या, क्षेत्रफल, आकार वगैरह उन सब पे डिस्कस किया है। अब इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ देखिए कुछ नई बातें। और एक बात और है, यहाँ कहा गया है कि कुल 733 जिले हैं, इसे ध्यान दीजिएगा। कुल जो जिलों की संख्या है वो कितनी है, 733 है, इसे याद रखिएगा। अब यहाँ देखिए भारत के कुछ प्रमुख पर्वतीय दर्रे दे रखे हैं, main mountain passes of India. तो एक तरफ दर्रे यानी पास का नाम दिया है, एल्टीट्यूड उसका दिया हुआ है, समुद्र तल से ऊंचाई जो कही जाती है, और उसके बाद लोकेशन दे रखी है और सिग्निफिकेंस। दर्रा हम लोग पढ़ रहे हैं तो उसका महत्व भी जानना होगा, तो उसका जो सिग्निफिकेंस है उसे देखेंगे। सबसे पहले है रोहतांग दर्रा, और इसकी जो समुद्र तल से ऊंचाई यानी altitude above the sea level है वो कितना है, तीन हजार नौ सौ उन्यासी मीटर है। इसे आप एरिया मत समझ लीजिएगा, ये समुद्र तल से ऊंचाई दे रखी है, तो तीन हजार नौ सौ उन्यासी मीटर ये समुद्र तल से ऊंचाई पर स्थित है। अवस्थिति की अगर बात करें तो eastern side of Pir Panjal range 51 kilometre from Manali, और लोकेशन कहाँ पे है, हिमाचल प्रदेश में है, इसे आप देख रहे हैं। इसके बाद यहाँ इसके महत्व के बारे में कहा गया है तो यह हिमाचल प्रदेश कुल्लू, लाहौल और स्पीति घाटी को जोड़ता है, जोड़ने का काम करता है। और सड़क की पहुंच बहुत अच्छी है यहाँ पे, रोड फैसिलिटी जो है वो काफ़ी अच्छी है। और सीमा सड़क संगठन जो कि बी आर ओ के नाम से जाना जाता है, उसके द्वारा इसे डेवलप किया गया है। ये कुछ बातें हैं, वही चीज़ इंग्लिश में लिखी हुई है कि it connects Kullu and Lahaul and Spiti valley of Himachal Pradesh. The road access is very good and was built by Border Road Organisation, उसी को शॉर्टकट में कहा जाता है बी आर ओ। इतना हमने देखा। इसके बाद चलते हैं तुजू दर्रे की ओर। तो ये मणिपुर में है, इसकी लोकेशन की अगर बात करें, और तुजू दर्रा जो है ये मणिपुर का जो साउथ ईस्ट वाला हिस्सा है यानी दक्षिण पूर्व है, वहाँ पे म्यांमार के बॉर्डर पे स्थित है। और ये म्यांमार के लिए एक रास्ता बनाता है, मतलब इस दर्रे से होकर एक रास्ता जाता है। तो दर्रों का अक्सर काम ही यही होता है, ये जोड़ने का काम करते हैं, मतलब पर्वतों के बीच से ये निकलते हैं तो दो अलग-अलग स्थानों को ये जोड़ने का काम करते हैं। तो ये प्राकृतिक भी होते हैं और कभी-कभी जो मनुष्य है वो भी बना लेता है अपने हिसाब से। फिलहाल ज़्यादातर प्राकृतिक होते हैं। तो तुजू दर्रे को देखिए, ये मणिपुर का जो दक्षिण पूर्व वाला हिस्सा है, मतलब म्यांमार का बॉर्डर है, वहाँ पे स्थित है। तो म्यांमार के लिए रास्ता बनाता है। उसके बाद जोजिला को देखिएगा, तो जोजिला की जो यहाँ पे समुद्र तल से ऊंचाई है वो कितनी है, तीन हजार पाँच सौ उनतीस मीटर है। जम्मू कश्मीर की जो जास्कर श्रृंखला है, श्रेणी है, पर्वतीय श्रृंखला, वहाँ पे ये स्थित है। यहाँ इसके बारे में इंफॉर्मेशन दी हुई है। तो पहले इसकी इंपॉर्टेंस दी है कि ये श्रीनगर को कारगिल और लेह से जोड़ने का काम करता है, ये इसका कनेक्ट करने वाला काम है। अब इसमें बहुत ज़्यादा हिमपात होता है, यहाँ जो स्नोफॉल है वो बहुत ज़्यादा होता है, और यही कारण है कि दिसंबर से लेकर मिड मई तक ये बंद रहता है। सीमा स-, सीमा मार्ग संगठन, जिसे कि आपने ऊपर देखा बी आर ओ के रूप में, वो यहाँ पे अपना जितना भी बनाने वाला काम है, निर्माण कार्य है, उसको करवाता है। और हाल ही में इसे राष्ट्रीय राजमार्ग, और यहाँ पे देखिए ये जो राजमार्ग संख्या एन एच टेन दे रखा है ये गलत है, नीचे इंग्लिश वाले में करेक्ट दिया हुआ है, यहाँ देखिएगा यहाँ पे लिखा हुआ है एन एच वन डी, तो इसके तौर पे इसे डिक्लेयर किया गया है। ये सही है और ये वाला गलत है, इसको सही कर लीजिएगा, ठीक है।
तो ये राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच वन डी के तौर पे डिक्लेयर किया गया है। और जोजिला दर्रा जो है ये एशिया का सबसे लंबा द्विदिशीय मार्ग बनने के कगार पे है। मतलब ये प्रस्ताव है कि 6,809 करोड़ रुपए की लागत लगाकर श्रीनगर और लेह के लिए जो रास्ता है उसको छोटा कर दिया जाए। मतलब इसमें अगर निर्माण कार्य होता है तो जो श्रीनगर से लेह जाने का मार्ग है, मतलब बीच का पूरा सफ़र है, वो करीब साढ़े तीन घंटे का होता है। तो उसको अब शॉर्टकट में पूरा किया जा सकेगा। अगर ये पूरा बन जाता है तो पंद्रह मिनट में वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। इतना हम देख रहे हैं। और वही चीज़ इंग्लिश में दी हुई है उसे भी देख लेते हैं। तो यहाँ कहा गया है कि it join Srinagar and Kargil and Leh, मतलब श्रीनगर को ये करगिल और लेह से जोड़ने का काम करता है। उसके बाद ये कहा गया है कि फेसेस हैवी स्नोफॉल ईयर, मतलब यहाँ पे जो स्नोफॉल है वो बहुत ज़्यादा होता है। और close close from December to mid May, यानी दिसंबर से लेकर मिड मई तक ये बंद रहता है इसी कारणवश, क्योंकि बर्फ़ वहाँ पूरी इकट्ठी रहती है। तो जब रास्ता साफ होगा तभी आने जाने का मार्ग बनेगा। और यहाँ पे जो निर्माण कार्य है, मेंटेनेंस वगैरह का काम है, वो बी आर ओ देखता है, उसे आप देख ही रहे हैं। और national highway N H one D के तौर पे इसे अभी रिसेंटली डिक्लेयर किया गया है। और यहाँ जो अप्रूवल है वो छः हज़ार आठ सौ नौ करोड़ रुपए का है, जिससे कि इसे एशिया का longest bi directional Zojila pass road के तौर पे या ट्रांसपोर्ट के तौर पे डेवलप किया जाएगा। ये कुछ हमने देखा, वही चीज़ है जो इंग्लिश वाली है, हिंदी वाली है, सब सेम है। इसके बाद यहाँ ट्रेल दर्रा को देख लीजिए। तो ये जो पास है ये 5212 मीटर समुद्र तल से ऊंचाई पर है। लोकेशन अगर देखी जाए तो उत्तराखंड का जो पिथौरागढ़ और बागेश्वर जिला है वहाँ पे पिंडारी ग्लेशियर के अंत में इसकी लोकेशन है। वही चीज़ दिया हुआ है, situated at the end of the Pindari glacier in the Pithoragarh and Bageshwar district. ये उत्तराखंड की लोकेशन पे हो जाएगा। और यह पिंडारी घाटी को मिलम घाटी से जोड़ने का काम करता है। मिलाम घाटी जो है उसको पिंडारी घाटी से ये जोड़ता है। और बहुत ज़्यादा यहाँ पे जो ढाल है वो तीखा है, तगड़ा है। और बीहड़ इलाके इस दर्रे से गुजरना कठिन बना देते हैं। मतलब यहाँ पे बीहड़ वाली लोकेशन है तो इलाके जो है वो कठिन है, यहाँ से आसानी से आया जाया नहीं जा सकता है। वही चीज़ कहा गया है कि very steep and rugged terrain make it a difficult pass to be cross, मतलब इसे पार करना इतना आसान नहीं है। उसके बाद थांगला को देखिएगा। थांगला का यहाँ पे जो समुद्र तल से ऊंचाई वाली कंडीशन है वो कितनी है, पाँच हज़ार तीन सौ उनसठ मीटर है। लद्दाख इसकी लोकेशन है और खारडुंगला के बाद ये भारत का दूसरा सबसे ऊंचा वाहन गम्य दर्रा है। मतलब यहाँ से होकर व्हीकल को गुजारा जा सकता है। तो खारडुंगला के बाद ये दूसरे मतलब सेकेंड हाईएस्ट पोजीशन पे विद्यमान है, वही कहा गया है। It is the second highest motorable pass. Motorable pass का मतलब क्या है कि वाहन यहाँ पे जा सकते हैं, मोटर वगैरह जा सकते हैं। तो इस प्रकार का ये भारत में खारडुंगला के बाद सेकेंड है। इसके बाद चांगला को देखिएगा। चांगला के बारे में कहा गया है कि ये 5270 मीटर से भी ज़्यादा समुद्र तल से ऊंचाई पर है। महान हिमालय में लद्दाख को ये तिब्बत, लद्दाख, लद्दाख वाला जो तिब्बत वाला एरिया है, दोनों को जोड़ने का काम करता है। मतलब लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है। यहाँ पे पूरा सेंटेंस नहीं लिखा है इसलिए कम्युनिकेशन में दिक्कत आई। फिलहाल द ग्रेटर हिमालय, मतलब ये इसकी लोकेशन है और लद्दाख और तिब्बत के बीच में ये स्थित है। यहाँ पे कहा गया है कि तांगसे नगर को ये सड़क जाती है पूरी, और दर्रे में एक मंदिर भी है जो कि चांगला बाबा को समर्पित है। तो यहाँ मंदिर वगैरह भी हो सकते हैं क्योंकि रास्ता है भाई तो उसमें कुछ भी हो सकता है, वही कहा गया है। इसके बाद देवसा को देख लीजिए तो 5270 मीटर ये समुद्र तल से इसकी ऊंचाई है और महान हिमालय में उच्च पर्वतीय दर्रा है जो कि हिमाचल प्रदेश के कुल्लू और स्पीति जिलों के बीच में स्थित है। ये इसकी लोकेशन है, तो ध्यान दीजिएगा, राज्य ध्यान दीजिएगा और किसको जोड़ने का काम करता है वो दिया हुआ है।
High mountain pass in greater Himalaya between Kullu and Spiti district of Himachal Pradesh. इसके बाद ये कहा गया है कि यह दर्रा कुल्लू और स्पीति के बीच में पारंपरिक पिन पार्वती दर्रा मार्ग का आसान और छोटा विकल्प, मतलब एक छोटा रास्ता उपलब्ध कराता है। वही कहा गया है कि pass provide easier and shorter alternative to the traditional Pin Parvati pass. ये जो पिन पार्वती पास रूट है उसकी तुलना में ये ज़्यादा सरल है। इसके बाद दिहांग को देखिएगा। दिहांग की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? 4000 मीटर है। अरुणाचल प्रदेश इसकी लोकेशन है। ये अरुणाचल प्रदेश को मांडले यानी म्यांमार वाले एरिया से कनेक्ट करने का काम करता है। इसके बाद दीफू दर्रा है, ये भी अरुणाचल में है, आप जानते ही हैं। अरुणाचल प्रदेश का जो ईस्टर्न पार्ट है वहाँ पे ये स्थित है और यह अरुणाचल प्रदेश को मांडले यानी म्यांमार से जोड़ता है और पूरे साल भर खुला रहता है। ये इसकी विशेषता है, क्योंकि हिमालयन दर्रे ये अक्सर स्नोफॉल के शिकार हो जाते हैं या यहाँ पे तरह तरह की दिक्कतें आती हैं जो कि मौसम संबंधी होती है, तो ये दिक्कत यहाँ पे नहीं आती है। इसका मतलब यही है कि ये पूरे साल भर खुला रहता है। उसके बाद देख लीजिए इमीसला दर्रा है। कुछ दर्रों के नाम आप जानते हैं और कुछ थोड़े नए हो, हो सकते हैं या हो सकता है कि आपने पढ़ा भी हो, तो यहाँ रिवाइज हो जाएगा। देखिए 4500 मीटर से भी ज़्यादा ऊंचाई पर ये समुद्र तल से स्थित है और भारत के संघ शासित लद्दाख क्षेत्र और चीन के तिब्बत में स्थित है। चीन अधिकृत जो तिब्बत का एरिया है और जो भारत का यूटी है लद्दाख, उसके बीच में ये स्थित है। ये इसकी लोकेशन है और यह लद्दाख को चीन, मतलब जो तिब्बत का क्षेत्र है चीन वाला, तिब्बत को चीन ने कब्जे में ले लिया है, तो वो चीन का ही हो गया, तो उसको जोड़ता है। और इसका कठिन भूभाग और तीव्र ढलान इसकी विशेषता है। मतलब यहाँ पे जो एरिया है वो कैसा है, इतना आसान नहीं है, रफ एरिया है और चढ़ाई बहुत तीखी है, जो ढाल है वो बहुत तीखा है, तो इस वजह से दिक्कतें आती हैं। इसके बाद खारडुंगला दर्रा को देख लीजिए, तो 6000 मीटर से भी ज़्यादा ऊंचाई पर यह समुद्र तल से स्थित है, यानी बहुत ऊंचा है, ये आप देख रहे हैं। और संघ शासित लद्दाख क्षेत्र में ये लेह के पास इसकी लोकेशन दिखाई देती है और यह लेह को सियाचिन ग्लेशियर से जोड़ने का काम करता है। सियाचिन जो हिमनद है उससे जोड़ने का काम करता है। और आपने देखा था पीछे सेकंड हाईएस्ट और ये फर्स्ट है, सबसे हाईएस्ट है। यहाँ आप देख रहे हैं सबसे जो सर्वाधिक ऊंचा वाहन चलाने योग्य दर्रा है उसके तौर पर हम खारडुंगला को देखते हैं। इसके बाद खुनखेराब आपको दिखाई दे रहा है, तो ये 5000 मीटर से भी ज़्यादा ऊंचाई पर स्थित है और लद्दाख में काराकोरम पर्वत इसकी लोकेशन है। लद्दाख को चीन के सिकियांग प्रांत से ये कनेक्ट करने का काम करता है। इसके बाद जो अगला है वही चीज़ नीचे दी हुई है इंग्लिश में, मतलब वही जितना भी सेम डाटा है वो दे रखा है, यहाँ आप देख रहे हैं। और उसके बाद ये कहा गया है कि नवंबर से मई तक ये पूरा बर्फ से ढका रहता है, ये इसकी विशेषता है, मतलब आने जाने का रास्ता यहाँ पे अवरुद्ध रहता है। तो आगे चलते हैं, लेखा पानी जो दर्रा है उसको देख लेते हैं। ये अरुणाचल प्रदेश में है, 4000 मीटर से भी ज़्यादा ऊंचाई पर है और ये अरुणाचल प्रदेश को म्यांमार से कनेक्ट करने का काम करता है, मतलब join Arunachal Pradesh with Myanmar, open for trade throughout the year, मतलब ये पूरे साल भर खुला रहता है व्यापार के उद्देश्य से। इसके बाद लिपुलेख दर्रा है, तो आप जानते ही हैं कि उत्तराखंड में है, लेकिन उत्तराखंड का कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, पिथौरागढ़ है। और उत्तराखंड को ये तिब्बत यानी जो चीन अधिकृत तिब्बत है उससे जोड़ने का काम करता है और मानसरोवर झील यात्रा के लिए इसे सहयोगी के तौर पर माना जाता है।
चीन के साथ व्यापार के लिए भारत की ये महत्वपूर्ण सीमा चौकी है। ये भी इसकी एक रणनीतिक स्ट्रेटेजिक विशेषता है, जिसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। वही चीज़ इंग्लिश में दी हुई है, उसे भी देख लीजिए। Connect Uttarakhand to Tibet facilitate the pilgrim for Mansarovar lake, जो कैलाश मानसरोवर यात्रा है, धार्मिक यात्रा है हिंदुओं की, तो वो इसके जरिए संपन्न हो सकती है। और भारत का ये इंपॉर्टेंट बॉर्डर पोस्ट है ट्रेड के उद्देश्य से, जो कि ट्रेड यहाँ पे किसके साथ हो रहा है, तो चीन के साथ हो रहा है। इसके बाद माना दर्रा आप देख रहे हैं, तो माना दर्रा की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है, 5611 मीटर है। महान हिमालय इसकी लोकेशन है और ग्रेट हिमालयाज। और उत्तराखंड को ये तिब्बत से जोड़ने का काम करता है और सर्दियों में ये छः महीने तक बर्फ से ढका रहता है। ठंडी वहाँ ऐसे भी है और जब ठंडी का मौसम आ जाता है तो और ज़्यादा बर्फबारी होती है, तो पूरा एरिया कवर हो जाता है। वही दिया हुआ है कनेक्ट उत्तराखंड टू तिब्बत और it remain snow covered for six month during the winters. इसके बाद देखिए यहाँ पे मांगशाधुरा, ये एक पास का नाम दिया है, तो ये समुद्र तल से 5000 मीटर की ऊंचाई पे है। उत्तराखंड का पिथौरागढ़ जिला है, ये भी उत्तराखंड का ही हिस्सा है, जिले का नाम याद रखिएगा। और उत्तराखंड को ये भी तिब्बत से जोड़ने का काम करता है और मानसरोवर की तीर्थ यात्रा में इस दर्रे को पार करना होता है। भूस्खलन यहाँ की सबसे बड़ी समस्या है, मतलब जो लैंडस्लाइड होता है वो यहाँ की सबसे बड़ी दिक्कत है और खतरा भी है। इसके बाद मुलिंगला दर्रा को देख लीजिए, तो उत्तर में गंगोत्री यानी जो उत्तराखंड वाली लोकेशन इसकी है वो दे रखी है, मतलब situated north to Gangotri, Gangotri के ये उत्तर में स्थित है। उसके बाद देखिए यह उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ने का काम करता है, यही इसकी इंपॉर्टेंस है, यही इसका सिग्निफिकेंस है। इसके बाद नाथुला को देखिएगा, तो नाथुला का यहाँ पे समुद्र तल से ऊंचाई वाला जो डाटा है वो दे रखा है, 4310 मीटर की ऊंचाई पर ये स्थित है। और सिक्किम में ये भारत चीन बॉर्डर जो है, भारत चाइना बॉर्डर जो है वहाँ पे स्थित है, इसकी लोकेशन है। और यह प्राचीन जो सिल्क रोड था उसका एक हिस्सा माना जाता है, जो रेशम मार्ग कहा जाता है उसका एक पार्ट माना जाता है इसे। और यह भारत और चीन के बीच में तीन व्यापारिक सीमा चौकियों में से एक है, ये इसका रणनीतिक महत्व है। और 1962 जो युद्ध था, मतलब चीन के साथ हमारा युद्ध हुआ था, तो उसके बाद इसे 2006 में एक बार फिर से खोला गया, तब से ये बंद था, तो 2006 में एक बार फिर से ये रीओपन होता है, वही सब कुछ दे रखा है। इसके बाद थालघाट दर्रा, अब साउथ की ओर चल रहे हैं, तो थालघाट दर्रा ये महाराष्ट्र में इसकी लोकेशन है। और यहाँ देखा जाए तो ये प्रायद्वीपीय भारत का सबसे मुख्य दर्रा कहा जाता है। यह पश्चिमी घाट यानी सह्याद्री में स्थित है और इससे होकर मुंबई कोलकाता मार्ग गुजरता है। दर्रे जो है वो रास्ता बनाते हैं, इसको आप याद रखेंगे तो यहाँ रूट को याद रखना आसान हो जाएगा। और मुंबई कोलकाता मार्ग से ये गुजरता है और मुंबई को नासिक से जोड़ने का काम करता है। ठीक है, तो एक सलाह यहाँ ये भी है, इसको पढ़ने का तरीका ऐसे हो सकता है कि जो टेबल आप देख रहे हैं वो बोरिंग लगे। यहाँ चूंकि लिस्टिंग वाला वीडियो है तो इसमें हम पूरा मैप नहीं दिखा सकते, पूरा डिटेल में आपको एनालिसिस करके नहीं दिखा सकते, लेकिन आप एक काम कर सकते हैं कि मैप साथ में लेकर बैठ सकते हैं और जहाँ जहाँ लोकेशन बताई जा रही है वहाँ वहाँ मार्क करके इन दर्रों को आप आराम से याद कर सकते हैं। ये याद करने का सरल तरीका हो सकता है। इसके बाद देखिए इसके बारे में ये दिया हुआ था, नीति दर्रा को देख लीजिए। अब फिर से एक बार हिमालय की ओर, तो पाँच हज़ार अड़सठ मीटर की टोटल समुद्र तल से ऊंचाई पे है। उत्तराखंड इसकी लोकेशन है, उत्तराखंड को ये तिब्बत से जोड़ने का काम करता है। पांगसाओ दर्रा को देखिएगा, पांगसाओ पास जो है 4000 मीटर से भी ज़्यादा ऊंचाई पे ये स्थित है, वही नीचे लिखा हुआ है मोर देन 4000 मीटर्स। और अरुणाचल प्रदेश इसकी एग्जैक्ट लोकेशन है। यह जो दर्रा है ये अरुणाचल प्रदेश और मांडले यानी म्यांमार को जोड़ने का काम करता है। It connect Arunachal Pradesh to Mandalay यानी म्यांमार।
पेंसिला को देख लीजिए, ये कोई पेंसिल नहीं है, पेंसिला दर्रा है, मतलब पास है। 5000 मीटर से भी ज़्यादा ऊंचाई पर ये समुद्र तल से स्थित है, यानी काफ़ी अच्छा खासा ऊंचा है। और लद्दाख इसकी लोकेशन है। यह कश्मीर घाटी को कारगिल यानी लद्दाख से जोड़ने का काम करता है। वही कहा गया है कि it connect Kashmir valley to Kargil. इसके बाद पीर पंजाल को देख लीजिए, तो पीर पंजाल दर्रा ये समुद्र तल से अगर ऊंचाई देखी जाए तो तीन हज़ार चार सौ चौरानवे मीटर ऊंचाई पर स्थित है। जम्मू और कश्मीर राज्य की जो पीर पंजाल पर्वतमाला है, मतलब जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश की जो पीर पंजाल पर्वतमाला है वहां पे स्थित है। श्रीनगर इसकी लोकेशन है और जम्मू कश्मीर का ये ट्रेडिशनल पास है। ये सबसे ज़्यादा जो समीप खंड है, यहाँ देखिए हिंदी वाले में थोड़ी समस्या है, इंग्लिश वाले को देखते हैं। ट्रेडिशनल पार्ट, पार्ट यहाँ नीचे आप देख रहे हैं, pass between Jammu and Kashmir, it provide the easiest shortcut. यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें दी हुई हैं जो कि हिंदी में गलत है, इसे फिर से एक बार देख लेते हैं। Traditional pass between Jammu and Kashmir, ये इसकी पहली विशेषता है। और दूसरा जो इसमें सिग्निफिकेंस इसका दिया हुआ है उसे ध्यान से देखिएगा, it provided the easiest shortest metal road, और ये मेटल रोड एक्सेस तो प्रदान करता है और वो भी कैसा शॉर्टेस्ट, लेकिन यहाँ पर कहा गया है कि but was close down after partition of the subcontinent. जो सब कॉन्टिनेंटल पार्टीशन होने लगता है, ये भौगोलिक घटना है, तो उसकी वजह से ये बंद कर दिया गया है, ये इसकी स्थिति। इसके बाद आगे चलते हैं, भोर घाट को देखेगा फिर से एक बार साउथ, तो महाराष्ट्र इसकी लोकेशन है। भोर घाट प्रायद्वीपीय भारत में स्थित है और पश्चिमी घाट श्रेणी का जो सह्याद्री पर्वत है उसका ये मुख्य दर्रा है। और महाराष्ट्र राज्य में करजत और खंडाला के बीच में ये स्थित है, मतलब इस पास की लोकेशन बताई गई है। और इससे होकर मुंबई पूना जो रास्ता है, मतलब मार्ग है, वो गुजरता है। और ये मुंबई को कन, कई अन्य जो दक्षिणी यहाँ पे नगर हैं, भारतीय नगर हैं बड़े बड़े, उनसे जोड़ने का काम करता है। तो ये इसकी विशेषता है। इसके बाद यहाँ करातांग जो दर्रा है उसके बारे में कहा जा रहा है, ये 5540 मीटर समुद्र तल से ऊंचा है। काराकोरम पर्वत यानी काराकोरम माउंटेन, ये जो श्रृंखलाएं हैं ये इसकी लोकेशन है। तारिम बेसिन में लेह और यारकंद के बीच में ये प्राचीन कारवां मार्ग का सबसे ऊंचा दर्रा माना जाता है और ये ग्रेट सिल्क रोड का हिस्सा था। वही कहा गया है कि highest pass on the ancient caravan route between Leh and Yarkand, Yarkand या यारकंद इसको कहा जाता है, इन तारिम बेसिन। और it was the offshoot of the great silk road, जो ग्रेट सिल्क रोड या रूट कहा जाता है उससे ये जुड़ा हुआ था, उसी का एक हिस्सा है। इसके बाद बोमडीला दर्रा को देखिएगा, तो बोमडीला की जो लोकेशन है आप जानते ही हैं अरुणाचल में है और ये महान हिमालय के का जो भूटान वाला हिस्सा है उसके ईस्टर्न पार्ट में स्थित है, मतलब अरुणाचल प्रदेश इसकी लोकेशन है और it is situated to the east of Bhutan in greater Himalayas. ये इंग्लिश वाला थोड़ा ज़्यादा सही है, हिंदी वाले में थोड़ी वर्तनी और व्याकरण की दिक्कतें। इसके बाद देखिए यह अरुणाचल को लासा यानी तिब्बत की जो राजधानी है लासा, वहां से कनेक्ट करने का काम करता है। इसके बाद शेनकोटा गैप जो है उसको देख लीजिएगा। ये जो गैप है ये समुद्र तल से 4300 मीटर से भी ज़्यादा ऊंचाई पर स्थित है, इसका एल्टीट्यूड दे रखा है। और तिरुनवेली जो यहाँ नीचे लिखा हुआ है इसे देख, तिरुनवेली कट्टावोमन वाला जो क्षेत्र है, ये जिले की लोकेशन दी है तमिलनाडु का, वहां पे ये स्थित है। और इसके बारे में कहा गया है कि it is the gateway of southern Tamil Nadu and Kerala, मतलब ये साउदर्न जो तमिलनाडु और केरला वाला एरिया है उसके लिए गेटवे का काम करता है। इसके बाद देखिए शिपकिला, तो शिपकिला की जो यहाँ समुद्र तल से ऊंचाई है वो 3930 मीटर है, हिमाचल प्रदेश इसकी लोकेशन है। और यहाँ इसके बारे में जो सिग्निफिकेंस दे रखा है उसे देख लीजिएगा। It connected Himachal Pradesh to Tibet national highway number five, यहाँ जो राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या पाँच है वो बनता है इसके द्वारा। और ये करता क्या है, ये हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से कनेक्ट करने का काम करता है। और ये भी कहा गया है कि सतलुज नदी इसी से होकर बहती है, तो नदियाँ किस दर्रे से कहाँ से होकर बहती हैं, कहीं से निकलती हैं, तो वो सब भी आपको ध्यान में रखना है। फिलहाल इंपॉर्टेंट बॉर्डर पोस्ट है ये इंडो चाइना बॉर्डर की, और सतलुज रिवर यहाँ से फ्लो करती है। इसके बाद अब आगे चलते हैं, आगे वाला जो हिस्सा है उसमें बनिहाल दर्रे को हम लोग देख रहे हैं। जितने भी महा मोस्ट इंपॉर्टेंट दर्रे हो सकते हैं, पासेस हो सकते हैं, लगभग सभी को कवर किया गया है। तो बनिहाल को देखिएगा, बनिहाल की जो यहाँ समुद्र तल से ऊंचाई है वो 2835 है मीटर में, और यह पीर पंजाल में एन एच वन ए पर लोकेट करता है। इसकी जो लोकेशन दी हुई है इसे ध्यान दीजिएगा, national highway number one A, ये इसका नंबर है हाईवे का। और यह राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 44 के तौर पर बनाया गया, मतलब इसे नंबर दिया गया है एन एच फोर्टी फोर का। ये कुछ हमने देखा, वही कहा गया है। और जम्मू कश्मीर इसकी लोकेशन है राज्य के तौर पे, मतलब यूटी के तौर पे। वही चीज़ यहाँ इंग्लिश में है कि it is located in the Pir Panjal range on N H one A that has been numbered as N H forty four. मतलब इसकी लोकेशन कहाँ पे है, एन एच वन ए पर है, लेकिन इसको जो नंबर दिया गया है वो एन एच फोर्टी फोर दिया गया है। इसके बाद देखिए, it join Jammu and Jammu with Srinagar and it was Jawahar tunnel. यहाँ पे देख लीजिए, ये जो दर्रा है ये क्या करता है, जम्मू को श्रीनगर से जोड़ने का काम करता है। और इसमें जवाहर टनल जो है या जवाहर सुरंग, जिसकी की लंबाई यहाँ दे रखी है दो दशमलव आठ पाँच किलोमीटर, वो स्थित है। और इस सुरंग, सुरंग का उद्घाटन होता है 1956 दिसंबर में, तो काफ़ी पहले की है। इसके बाद बुर्जिला को देखिएगा, बुर्जिला की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है, 5000 मीटर से भी ज़्यादा है। और यह श्रीनगर से किशनगंगा घाटी को जाता है। और ये पाक अधिकृत जो कश्मीर है, मतलब अपना ही कश्मीर है, पाकिस्तान उस पर जबरी कब्जा किया हुआ है, तो वहाँ पर स्थित है श्रीनगर विद किशनगंगा वैली। और यहाँ पे वही कहा गया है कि पाक अधिकृत जो, जो पीओके वाला एरिया है वहाँ पे इसकी लोकेशन है। यह कश्मीर घाटी को लद्दाख के देवराई या देवसाई मैदान से जोड़ता है। यह शीतकाल में व्यापार और परिवहन के लिए बंद रहता है, मतलब जब ठंडी का मौसम आता है तो स्नोफॉल की वजह से यहाँ बर्फ से पूरा ढक जाता है और आने जाने लायक नहीं रहता है। वही चीज़ इंग्लिश में भी कही गई है, तो इंग्लिश वाला भी साथ में देखते चलते हैं कि it connect Kashmir valley with the Deosai plain of Ladakh, ये लद्दाख वाला एरिया है। It remain close for trade and transport during the winters. इसके बाद अगिल दर्रा को आप देख रहे हैं, 5000 मीटर ऊंचाई पर स्थित है ये समुद्र तल से। और काराकोरम में जो केटू है, माउंट केटू गाडविन आस्टिन, उसकी ये नॉर्थ में स्थित है, इसकी लोकेशन दे रखी है। उसके साथ साथ यहाँ देखिए अगिल दर्रा जो है ये लद्दाख वाले एरिया में पड़ता है, मतलब अगर राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के तौर पे आप देखना चाहें तो इसकी लोकेशन लद्दाख में है। वैसे काराकोरम रेंज के पास ये सिचुएट करता है, उसके नॉर्थ में है। इसके बाद देखिए कहा गया है इसकी सिग्निफिकेंस के तौर पे कि यह चीन का जो जिंगयांग या सिकियांग प्रांत है उसके साथ लद्दाख को कनेक्ट करने का काम करता है। और यह नवंबर से लेकर मई का जो फर्स्ट वीक यानी पहला सप्ताह होता है वहां तक ये बंद रहता है, वहां तक इसमें सर्दी वाली कंडीशन बनी रहती है, मतलब स्नोफॉल और बर्फबारी से ये पूरा ढका रहता है। इसके बाद बड़ा लाचा दर्रा है, इसके बारे में आप जानते ही हैं, चार हज़ार आठ सौ तिरालीस मीटर ये समुद्र तल से ऊंचाई पर है। हिमाचल प्रदेश इसकी लोकेशन है और यह मनाली और लेह को जोड़ने का काम करता है। कौन सा दर्रा किसको कनेक्ट करता है ये पूछा जाता है, इससे प्रश्न बनते ही हैं, तो इसको आप भले मत देखिए, ये बहुत ज़्यादा नहीं पूछा जा सकता है, बस इसमें हाईएस्ट और जो लोवेस्ट है उसको जानते रहिए, लेकिन कहाँ पे स्थित है और किस राज्य और किस चीज़ को जोड़ रहा है, कौन सी नदी बह रही है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
तो यह मनाली और लेह को जोड़ने का काम करता है और नवंबर से लेकर मिड मई का जो समय है वहाँ तक इसमें बर्फ पूरी ढकी रहती है, तो आने जाने का रास्ता बंद रहता है। इसके बाद पालघाट को देखिएगा, ये है, तो ये साउथ का है, ये तो आप जानते ही हैं, पालघाट, भोरघाट और थालघाट, ये सब दर्रे कहाँ के हैं, साउथ के हैं। तो यह दक्षिण भारत में जो केरल राज्य वाला हिस्सा है वहाँ पे स्थित है और इसका काम क्या है, तो पालघाट दर्रा ये पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला का सबसे बड़ा दर्रा है और यह जो प्रायद्वीपीय भारत है यानी पेनिसुलर इंडिया है उसका एक मेन पास के तौर पे देखा जाता है और यह केरल को तमिलनाडु तथा कर्नाटक से जोड़ने का काम करता है। यहाँ जो लिंकेज है उसको याद रखिएगा, किसको किससे जोड़ रहा है। इसके बाद शिपकीला लास्ट में है, एक बार फिर से हिमालय की ओर, यहाँ साउथ से लेकर नॉर्थ तक हम लोग घूम रहे हैं। तो शिपकीला दर्रा जो है ये हिमाचल में है, आप जानते ही हैं। और उसके बाद देखिए शिपकीला जो है या शिपकीला दर्रा आप इसे कह सकते हैं, ये हिमालय क्षेत्र का एक मुख्य दर्रा है। यह भारत के हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले को तिब्बत के न्यारी विभाग से, न्यारी विभाग का जो जांदा जिला है, मतलब जांदा डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ से जोड़ने का काम करता है। ये कुछ इसकी इंपॉर्टेंस है जो कि यहाँ पर दी हुई है। इतना हमने देखा। अब इसके बाद यहाँ जो अगली चीज़ है टेबल के माध्यम से दर्शाई गई है वो है भारतीय प्रायद्वीप के उप भू आकृतिक प्रदेश। ये जो उप भू आकृतिक प्रदेश है इसमें आप देख रहे हैं पूर्वी घाट है, ये आप देख लीजिए meso regions of peninsular India, पूर्वी घाट यानी द ईस्टर्न घाट ये पहला है। उसके बाद दक्षिणी दक्कन का पठार ये दूसरा है आपका द साउदर्न डेक्कन प्लेटू। यहाँ पे कोई क्रम नहीं है, आप सभी का नाम याद रखिएगा। उसके बाद मेघालय मिकिर का जो पठार है यानी मेघालय मिकिर अपलैंड्स ये आता है। उसके बाद उत्तरी दक्कन का पठार है द नॉर्थ दक्कन प्लेटू। उसके बाद दक्षिणी मध्य उच्च भूमि है जिसे कि कहा जाता है साउदर्न सेंट्रल हाईलैंड्स। इसके बाद है पश्चिमी घाट अथवा सह्याद्री, तो वेस्टर्न घाट या सह्याद्री के तौर पे आप इसे सुनते हैं, मतलब इंग्लिश हिंदी दोनों आप देख रहे हैं। उसके बाद पूर्वी पठार है तो ईस्टर्न प्लेटू इसे हम कहते हैं, और उत्तरी मध्य उच्च पठार इसे हम कहते हैं नॉर्थ सेंट्रल हाईलैंड के तौर पे यहाँ दिखाया जा रहा है। ये सब क्या चीज़ें हैं जिन्हें कि हम देख रहे थे, ये भारत, भारत का जो प्रायद्वीपीय हिस्सा है उसके उप भू आकृतिक प्रदेश के तौर पे यानी मेसो रीजन्स के तौर पे देखे जा रहे थे। इतना हमने देखा। अब इसके बाद जो अगला नंबर है लिस्टिंग का, उसमें दिखाया जा रहा है गंगा के ऊपरी क्षेत्र में पांच संगम यानी जो फाइव कॉन्फ्लुएंसेस हैं इन अपर रीचेज ऑफ गंगा, उसे हम देखने वाले हैं। तो एक तरफ नदियों के नाम दिए हैं और दूसरी तरफ जो कॉन्फ्लुएंस है वो दे रखे हैं। तो यहाँ देखिए अलकनंदा और पिंडारी, अलकनंदा एंड पिंडारी, इसका जो सोर्स है वो पिंडारी ग्लेशियर है, मतलब ग्लेशियर के पिघलने से ही जो हिमालयी नदियां हैं इनका जन्म होता है, तो आप जानते ही हैं। मतलब कोई बर्फीली जमी हुई झील है वहां से या तो स्रोत होता है और नहीं तो पहाड़ के अंदर दबा हुआ कोई ग्लेशियर होता है वहां से निकलती है। तो यहाँ पिंडारी ग्लेशियर इसका सोर्स है और यहाँ पे नदी का जो संगम बनता है या पंचप्रयाग जो कहा जाता है तो ये कर्ण प्रयाग है, मतलब यहाँ जो संगम बनता है उसको क्या कहा जाता है, कर्ण प्रयाग कहा जाता है। कर्ण लिखा हुआ है, असल में कर्ण होगा। उसके बाद अलकनंदा नदी, मंदाकिनी नदी और काली गंगा, इनका जो स्रोत है वो कौन सा है, चोराबारी ग्लेशियर है। यहाँ अगर सोर्स के तौर पे आप देखें रुद्रप्रयाग में इनका कॉन्फ्लुएंस देखा जाता है, कहाँ पे मिल रही है वो ध्यान दीजिएगा। उसके बाद अलकनंदा और भागीरथी, स्रोत इसका गोमुख और गंगोत्री, मतलब गोमुख या गंगोत्री जो हिमनद है, ग्लेशियर है, उसी उसी से माना जाता है। वो पिघलता है तो पानी बनता है, वहाँ से निकलती है। अब यहाँ पे देवप्रयाग में इसका संगम होता है। अलकनंदा इसका जो स्रोत है वो सतोपथ ग्लेशियर माना जाता है और धौली गंगा जो है उसका माना हिमनद माना जाता है। मतलब दोनों के सोर्स दिए हुए हैं कि कौन सा किस ग्लेशियर के पिघलने से जनरेट होती है। तो अलकनंदा का जो स्रोत है वो ध्यान दीजिएगा, ये सतो सतोपंथ नाम का जो ग्लेशियर है वहाँ से निकलती है और धौली गंगा जो है ये माना ग्लेशियर से निकलती है। विष्णु प्रयाग विष्णु प्रयाग वाला जो क्षेत्र है वो इनका कॉन्फ्लुएंस है। उसके बाद अलकनंदा और नंद नंदाकिनी, यहाँ पे देखिए मंदाकिनी और नंदाकिनी दो अलग अलग हैं। तो ये दोनों जो हैं, यहाँ ध्यान दीजिएगा ये मंदाकिनी नहीं है, इनका जो स्रोत है वो त्रिशूल ग्लेशियर है और नंद प्रयाग में इनका जो संगम है वो दिखाई देता है। ये हमने देखा, मतलब गंगा नदी का जो मूल स्वरूप है, ये कहने का तात्पर्य इसका क्या है समझ लीजिए। गंगा नदी का जो मूल स्वरूप हम मैदानी इलाके में देखते हैं उसमें बहुत सारी नदियां आकर सपोर्ट करती हैं। तो कौन सी नदी कहाँ पर कैसे मिल रही है और वहाँ पर कौन सा प्रयाग या कौन सा जो कॉन्फ्लुएंस है, संगम है, वो बन रहा है, ये सब हम देख रहे थे। तो ये पंच प्रयाग इसीलिए कहा गया है। पंच प्रयाग क्यों? क्योंकि पांच जगह पे यहाँ सम्मेलन हो रहा है, पांच अलग अलग हैं, इन्हें आप देखिएगा और कहाँ पर कौन सी नदी किस ग्लेशियर से निकलकर कहाँ मिल रही है, ये ध्यान देने वाली बात है। ये गंगा का ही पूरा स्वरूप है, ठीक है। अब इसके बाद आगे चलते हैं। प्रायद्वीपीय क्षेत्र है, इसमें कहा गया है कि प्रायद्वीपीय तथा अतिरिक्त प्रायद्वीपीय नदियों की तुलना की गई है, मतलब comparison of peninsular and extra peninsular river, मतलब दोनों के आपस में कंपैरिजन है। तो एक तरफ प्रायद्वीपीय नदियां हैं और दूसरी तरफ जो एक्स्ट्रा पेनिसुलर रिवर्स हैं यानी अतिरिक्त प्रायद्वीपीय नदियां हैं, उनके नाम दिए हुए हैं। तो पहले कहा गया है कि प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियां हैं वो बहुत ज़्यादा पुरानी हैं, क्योंकि ये भारत का पुराना हिस्सा ही है, तो यहाँ जो नदियां होंगी वो भी पुरानी होंगी। इनमें से कुछ जो है वो कैम्ब्रियन से भी पहले की हैं, कैम्ब्रियन काल जो है उससे भी पहले के समय की है। वही चीज़ यहाँ इंग्लिश में कही गई है कि the rivers of peninsular India are much older, some of them are as old as pre Cambrian period, मतलब उस समय की है तो सोच लीजिए कितनी ज़्यादा पुरानी होगी। और यहाँ अगर एक्स्ट्रा पेनिसुलर को देख लिया जाए तो इसमें कहा गया है कि अतिरिक्त जो प्रायद्वीपीय भारत की नदियां हैं ये नई हैं, नूतन है, और ये केवल कुछ जो पूर्ववर्ती नदियां हैं जैसे कि सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र इत्यादि को छोड़ दिया जाए तो बाकी सब एकदम नई नवेली है। यहाँ वही कहा गया है कि the river of extra peninsular India was much younger, expecting, यहाँ पे एक्सपेक्ट किसको कर रहे हैं, जो फ्यू एंटीसेंट रिवर्स हैं जैसे कि गंगा है, ब्रह्मपुत्र है, सतलज है, इस प्रकार की जो नदियां हैं इनको अगर निकाल दें तो बाकी जो है वो एकदम नई नवेली हैं। हालांकि ये जो नदियां हैं ये भी प्रायद्वीपीय की तुलना में तो नई ही हैं। इसके बाद देखिए अधिकांश नदियां जो है वो यहाँ प्रायद्वीपीय नदियों में देखिएगा अधिकांश नदियां अनुवर्ती हैं और पुनर्यौवन नदियां हैं, मतलब फिर से उन्हें यौवन प्राप्त हुआ है, यानी उनमें फिर से री स्ट्रक्चर वाला जो संरचना वाला सिस्टम है वो पूरा दिखाई देता है। यहाँ वही कहा गया है। और उसके बाद देखिए इनमें से कई नदियां हैं जैसे कि ये अतिरिक्त जो प्रायद्वीपीय नदियां हैं उनके बारे में कहा जा रहा है। हमने ये देखा कि प्रायद्वीपीय नदियां यानी जो पेनिसुलर रिवर है उनमें से अधिकांश अनुवर्ती हैं और इनमें से जो नदियां हैं अतिरिक्त प्रायद्वीपीय में जैसे कि सिंधु है, सतलज है, काली कोसी है या तीस्ता है, ब्रह्मपुत्र है, ये सब प्रत्यानुवर्ती हैं। इनका जो सिस्टम है या इनका इनकी जो प्रवृत्ति है वो कैसी है, प्रत्यानुवर्ती है, उसे हम लोग देख रहे थे। इन कॉन्सिक्वेंट इसको इंग्लिश में कहा जाता है। इसके बाद गोदावरी नदी को देखा जाए तो गोदावरी नदी को अगर छोड़ दीजिए प्रायद्वीपीय नदियों में तो इन सभी नदियों के बेसिन जो है छोटे होते हैं, मतलब ये नदियां बहुत ज़्यादा बड़े बेसिन का निर्माण नहीं करती हैं। गोदावरी का बेसिन थोड़ा बड़ा है तो उसको यहाँ निकाल दिया गया है।
और ये जो अतिरिक्त प्रायद्वीपीय नदियाँ हैं इसमें हिमालयन रिवर्स आती हैं, ये ध्यान दीजिएगा। तो इनके जो बेसिन है वो बड़े होते हैं, मतलब इनके जो लार्ज बड़े बड़े बेसिन है उनका निर्माण होता है। ये नदियाँ, इनका जलमार्ग चौड़ा होता है, जो प्रायद्वीपीय नदियाँ होती हैं उनका जो वे होता है, रास्ता होता है, वो कैसा होता है, ब्रॉड होता है। और ये जो गैर प्रायद्वीपीय नदियाँ हैं, यानी खासतौर पे हिमालयन रिवर है, तो ये नदियाँ अपने ऊपरी तल में महाखड्डे और छिपतिकाओं का निर्माण करती हैं। मतलब बहुत सारे इसमें रैपिड्स बनते हैं, गॉर्ज बनते हैं, वाटरफॉल्स बनते हैं, इस तरह की संरचना बनती है। तो ये चट्टानों को तोड़कर निकलती हैं और अभी चूंकि नई है तो बहुत ज़्यादा चौड़ा रास्ता नहीं बना पाती है, लेकिन तब भी इनका बेसिन काफ़ी चौड़ा होता है। इसके बाद ऊर्ध्वाधर अपरदन जो है ये प्रायद्वीपीय नदियों में नगण्य होता है। इधर हम लोग जो पेनिसुलर रिवर्स हैं उनको देख रहे हैं और यहाँ पे जो नॉन पेनिसुलर रिवर्स हैं उनको देख रहे हैं। तो देखिए इसमें ऊर्ध्वाधर जो अपरदन है वो नगण्य होता है, मतलब वही चीज़ कही गई है कि जो वर्टिकल इरोजन है वो यहाँ पे बहुत कठिनाई से पाया जाता है या बहुत नहीं के बराबर पाया जाता है। इसके बाद देखिए जो हिमालयन या गैर प्रायद्वीपीय हैं उनके बारे में क्या कहा गया है, इनमें ऊर्ध्वाधर और पार्श्विक दोनों प्रकार के इरोजन देखे जाते हैं, मतलब वर्टिकल भी होता है और लेटरल भी होता है, दोनों प्रकार के इरोजन यहाँ पे सिग्निफिकेंट होते हैं। इसके बाद देखिए यह जो प्रायद्वीपीय नदियां हैं इनमें धारा बहुत धीमी रफ्तार में बहती है, वेग नहीं होता है, ये इनकी विशेषता होती है। और ये जो नदियां होती हैं ये बहुत रफ्तार में चलती हैं, मतलब तीव्र और मंद दोनों चलती हैं, लेकिन ज़्यादातर इनकी प्रवृत्ति होती है कि तेज़ रफ्तार में प्रवाहित होना। वो तो इतने सारे डैम बन गए हैं, बांध वगैरह बन गए हैं, जिसकी वजह से गंगा या ब्रह्मपुत्र जैसी जो नदियां हैं उनकी रफ्तार कम हो गई। नहीं तो असल में जितने बांध के दरवाजे फाटक वगैरह हैं वो खोल दिए जाएँ तो गंगा सब कुछ बहा कर ले जाने में अभी भी सक्षम। इस प्रकार की और भी नदियाँ हैं। इसके बाद देखिए जो प्रायद्वीपीय नदियाँ हैं उनके बारे में कहा जा रहा है कि नदियों की वहन क्षमता निम्न है, मतलब ये अपने साथ जो कैरिंग कैपेसिटी है वो बहुत लो रखती हैं। और ये नदियाँ अपने साथ भारी मात्रा में अवसादों का वहन करती हैं, मतलब इनके साथ जो सेडिमेंट्स हैं वो बहुत हाई क्वांटिटी में या ह्यूज क्वांटिटी में प्रवाहित होते हैं और इन्हें ले जाकर ये मैदानों में डालती हैं तो वहाँ जो उपजाऊ मिट्टी की परत है उसका निर्माण होता है। इसके बाद जो अगला है प्रायद्वीपीय नदियों के बारे में विशेषता वो दे रखी है। यहाँ से फैक्चुअल प्रश्न नहीं बनेंगे, कॉन्सेप्चुअल प्रश्न बनेंगे, मतलब जो तथ्य आधारित प्रश्न होते हैं उनसे ज़्यादा यहाँ पे कॉन्सेप्ट का महत्व है और वही दिखाया जा रहा है। तो देखिए ये नदियाँ मुख्यतः निक्षेपण के कारण बनती हैं, मतलब इसमें जो डिपोजनल एजेंट है वो मुख्य भूमिका निभाते हैं। और ये जो नदियां हैं, मतलब जो गैर प्रायद्वीपीय या अतिरिक्त के तौर पे हम देख रहे हैं, ये नदियां सक्रिय रूप से अपरदन तथा निक्षेपण वाली जो प्रक्रिया होती है उसकी कारक होती है। इसके बाद देख लीजिए कारक का मतलब एजेंट से है। ये नदियां छिछला विसर्पण बनाती हैं। जो प्रायद्वीपीय नदियां होती हैं ये कैसी होती हैं, ये सोलो मेनेंडर्स का निर्माण करती हैं। और जो मैदानी नदियां होती हैं, मैदानी क्षेत्र होता है, वहाँ पे ये जो गैर प्रायद्वीपीय नदियां हैं ये बहुत तीक्ष्ण ढाल या गोखुर झीलों का निर्माण करती हैं, ऐसा कुछ दिया हुआ है, मतलब इसे हम देख रहे हैं। जो हिमालयन रिवर है या गैर प्रायद्वीपीय नदियां हैं उनके बारे में कहा गया है कि ये तीक्ष्ण और गोखुर झीलों का निर्माण करती हैं। मतलब यहाँ पे जो विसर्प बनते हैं, तीक्ष्ण क्या होते हैं, जो विसर्प होते हैं यानी मेंडर्स होते हैं, वो बहुत शार्प होते हैं और ऑक्सबो लेक्स यहाँ पे बनती हैं, ये ध्यान दीजिएगा। इसके बाद देखिए अगला वाला, तो इसमें कहा गया है कि ये नदियां सामान्यतः नौगम्य नहीं होती हैं, क्योंकि पठारी क्षेत्र है, यहाँ उबड़ खाबड़ जमीन होती है और इनका प्रवाह भी धीमा होता है, तो इसमें नौका चलाना ये संभव नहीं होता ज़्यादातर। और इसमें जो अधिकांश नदियां हैं वो मैदानी क्षेत्रों में नौकागम्य होती हैं। पर्वतीय क्षेत्र रहेगा तो वहाँ तो ये नहीं होंगी, लेकिन जहाँ मैदानी इलाके में उतर कर आती हैं और उसके बाद ढाल से होते हुए समुद्र की ओर जाती हैं तो यहाँ नौका चलाने की व्यवस्था हो सकती है।
और होती भी है। इसके बाद देखिए ये जो नदियां हैं, मतलब पेनिनसुलर रिवर्स जो हैं, ये मौसमी होती हैं, सीजन पर बेस होती हैं। मतलब सीजन अगर रेनी सीजन है तो यहाँ पानी रहेगा और जो सूखा मौसम या गर्मी का मौसम है तो ये सूख भी जाती हैं। ये जो नदियाँ होती हैं ये चिरस्थायी होती हैं, ये इनके स्रोत के ऊपर निर्भर करता है। तो यहाँ जो स्रोत है वो ग्लेशियर है, तो ग्लेशियर जब तक चलेगा, जब तक उसमें बर्फ बची रहेगी तब तक पानी बनेगा, ये बात है। इसके बाद आगे चलते हैं, अब ग्लोबल वार्मिंग का खतरा इन ग्लेशियरों पर मंडरा रहा है और आप ग्लेशियर के टूटने की घटना देख ही रहे हैं। इसके बाद देखिए अधिकांश नदियों का उद्गम जो है वो पश्चिमी घाट या पठारी क्षेत्र से होता है। ये इनका ओरिजिनेशन का प्रोसेस है। यही कहा गया है कि most of them originate from the Western Ghat and plateau X. इसके बाद देखिए अधिकांश नदियां जो है वो हिमालय में हिमनदों से निकलती हैं, मतलब जो गैर प्रायद्वीपीय नदियां हैं ये अधिकतर हिमालयन ही हैं, अधिकतर क्या मैक्सिमम वही है, मोस्ट इसमें वही है। तो ये इनका जो जन्म है वो कहाँ से होता है, ग्लेशियरों से होता है। उसके बाद देखिए प्रायद्वीपीय नदियों यानी पेनिनसुलर रिवर्स को, तो ये अधिकांशतः जीर्ण नदियां होती हैं। जीर्ण का मतलब क्या है, एकदम से इनकी जो स्थितियां हैं वो वृद्धावस्था की ओर पहुंच गई रहती हैं। और ये जो नदियां हैं ये परवर्ती तरुण अवस्था में होती हैं, यानी अभी नौजवान है, इनकी जो लेट यूथ स्टेज है वो अभी दिखाई दे रही है। मतलब युवा तो थी लेकिन अभी ढलान की ओर है, जैसे तीस साल का आदमी होता है बिल्कुल वैसा ही समझ लीजिए। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ देखिए ये नदियाँ जो है तीस बत्तीस साल की जो उम्र होती है उसमें युवावस्था का अब ढलान वाला समय शुरू हो जाता है। मतलब ऐसा नहीं है कि जवानी का जोश नहीं रहता है, वो बात नहीं है, लेकिन ये है कि थोड़ी सी ताकत जो है वो पच्चीस वर्ष की अवस्था वाली या बाईस वर्ष की अवस्था वाली नहीं रह जाती है, उसमें थकावट या गिरान आने लगती है। ये शरीर की संरचना होती है। तो वही हाल इन नदियों का भी है, मतलब ये युवावस्था से अब वृद्धावस्था की ओर बढ़ रही हैं, इनका जो बढ़ने का क्रम है वो प्रौढ़ावस्था या वृद्धावस्था की ओर चल दिया है, लेकिन अभी इनकी जो तरुणाई है वो गई नहीं। इसके बाद देखिए ये नदियाँ सरिता अपहरण नहीं करती हैं, मतलब ये रिवर्स को किडनैप नहीं करती, ये इनका प्रोसेस होता है। लेकिन ये जो है ये नदी अपहरण जो घटना देखी जाती है वो इन पर्वतीय नदियों में या जो हिमालयन रिवर होती है वहाँ पे सामान्य घटना होता है, मतलब एक कॉमन फिनोमिना होता है। इसके बाद देखिए यहाँ जो प्रायद्वीपीय नदियाँ हैं इनके बारे में कहा जा रहा है कि इनका उपयोग जल विद्युत परियोजनाएं या जो जल विद्युत संयंत्र होते हैं उनके लिए किया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे हीराकुंड, कोयना, नागार्जुन सागर, इस प्रकार की जो संरचनाएं हैं, मतलब ये हाइड्रो इलेक्ट्रिक जो प्लांट बनते हैं उनके तौर पे देखा जा रहा है। इसके बाद देखिए इन नदियों में अनेक बहुउद्देशीय परियोजनाएं होती हैं, जैसे कि ये बहुउद्देशीय परियोजनाओं में आप भाखड़ा नांगल बांध परियोजना देख रहे हैं, टिहरी डैम देख रहे हैं, सलाल परियोजना देख रहे हैं। तो ये सब जो परियोजनाएं हैं ये बड़ी-बड़ी हिमालयन नदियों पर बनी हुई हैं और इनसे भारी मात्रा में विद्युत का भी उत्पादन होता है और उसके अलावा जो सिंचाई वगैरह का काम है बहुउद्देशीय है, तो मल्टीपर्पज़ होने की वजह से बहुत सारे पर्पज़ को ये फुलफिल करने का काम करती हैं, वो सब यहाँ से होता है। इसके बाद जो प्रायद्वीपीय नदियाँ हैं उसमें कहा गया है कि ये डेल्टा बनाती हैं। डेल्टा का मतलब जैसे कि गोदावरी, कृष्णा, कावेरी जो है वो डेल्टा का निर्माण करती हैं और मुहाना यानी जो एस्चुरी होती है उसको बनाने का काम नर्मदा और तापी जैसी नदियां करती हैं। तो दोनों नदियां हैं, मतलब कुछ जो है वो बंगाल की खाड़ी में गिर रही हैं और कुछ अरब सागर में गिर रही हैं। तो अरब सागर में गिरने वाली जो नदियां होती हैं वो प्राय एस्चुरी बनाती हैं, ऐसा माना जाता है। उसमें से कुछ जो है वो अपवाद है, वो अलग बात है। तो नर्मदा नदी एस्चुरी बनाती है और इसमें इसमें अगर देखा जाए तो गोदावरी जो है वो डेल्टा का निर्माण करती है, कृष्णा भी डेल्टा बनाती है, ये सब चीज़ें हैं। और ये नदियाँ केवल डेल्टा का निर्माण करती हैं। गंगा गंगा नदी के ऊपर देखा जाए तो सुंदरवन का डेल्टा ये विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है।
इसके बाद आगे चलते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ पर कहा गया प्रायद्वीपीय नदियों के बारे में कि इनका जलमार्ग आधार तल के करीब होता है, यानी जो बेस लेवल होता है उसके नियर होता है। और इसमें कहा गया कि ये नदियाँ अपनी युवावस्था के अंतिम चरण में है, मतलब अब इन्हें बुढ़ापा बस आने ही वाला है, लेकिन अभी इनकी युवावस्था गई नहीं है, तो इस प्रकार की कंडीशन में है। और ये अपने पर्वतीय मार्ग में सरिता अपहरण का शिकार होती हैं या इनके द्वारा किया जाता है, दोनों चीज़ें होती हैं। तो वही दिया हुआ है कि these rivers are in ending part of youth stage in their mountainous course they do river capturing, मतलब ये इस प्रकार के काम को अंजाम देती हैं। अब आगे चलते हैं, यहाँ तक हमने प्रायद्वीपीय नदियों और हिमालयी नदियों की तुलना की है। यहाँ लिखा नहीं था कि हिमालयी नदियाँ हैं, लेकिन ये जो अतिरिक्त प्रायद्वीपीय आप देख रहे हैं इनकी पूरी पूरी संरचना हिमालयन रिवर से मेल खाती है और वही है। इसके बाद अब आगे चलते हैं, अगला जो तथ्य का भंडार है वो इस बारे में है कि भारत के महत्वपूर्ण जलप्रपात कौन-कौन से हैं, कौन से राज्य में पड़ते हैं, यहीं से प्रश्न बनते हैं कि कौन सा जलप्रपात ये वाला जो है ये इस राज्य में है, तो आपको पता होना चाहिए, या लिस्ट मैच कराने के लिए भी आ सकता है। तो पहला आपका वजांझल जलप्रपात है, ये आपको दिखाई दे रहा है, और इसमें राज्य आपका है केरल, त्रिशूर वाला जो क्षेत्र है वो इसमें आता है। इसके बाद बेलगांव कर्नाटक में कौन सा जलप्रपात है, ये जोग है, आप देख रहे हैं। इसके बाद तमिलनाडु में किलियूर जलप्रपात है, वाटरफॉल जलप्रपात को ही कहा जाता है, वही बात है। तमिलनाडु में ही आपका अगा गंगाई जलप्रपात या गंगई जलप्रपात है, अगाया गंगई इसको कहा जाता है। तो यहाँ एक काम कीजिएगा, इसको याद करने का सरल तरीका ये हो सकता है कि एक राज्य के जितने भी वाटरफॉल हैं उनको एक साथ लिख कर याद करिएगा किसी ट्रिक के माध्यम से, या अगर ट्रिक आपको नहीं पता है तो आप मैप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद देखिए मैपिंग से भी आसानी से याद हो जाता है। इसके बाद विरुधनगर, ये तमिलनाडु वाला जो क्षेत्र है, यहाँ पे अय्यानार जलप्रपात है, इसे आप देख रहे हैं। इसके बाद शिमोगा, ये कर्नाटक की लोकेशन है, यहाँ पे बरकाना जलप्रपात है। इसके अलावा कुंचिकल जोग, महात्मा गांधी, इस प्रकार के जो वाटरफॉल हैं वो आपको दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद गोवा को देखिएगा, दूध सागर वाटरफॉल यहाँ पे है। कोरापुट उड़ीसा, दुदुमा वाटरफॉल जो है यहाँ पे इसकी लोकेशन है। छत्तीसगढ़ को अगर देखें तो तीर्थगढ़ जो जलप्रपात है वो इसकी लोकेशन में आता है। मध्य प्रदेश में धुआंधार है, वैसे तो छोटे मोटे बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन धुआंधार जो है वो बहुत फेमस है। और नर्मदा नदी यहाँ बहुत ऊंचाई से गिरती है और ऊंचाई से गिरने की वजह से पूरा धुएँ जैसा वातावरण चारों ओर पैदा हो जाता है। पानी इतना वेग से गिरेगा ऊंचाई से तो धुआँ जैसा वहाँ दिखाई देगा, इसीलिए इसको धुआंधार कहा जाता है। धारा में धुआँ निकल रहा है। और उसके बाद हिमाचल प्रदेश, ये जबलपुर भेड़ा घाट वाला जो एरिया है वहाँ पे स्थित है। इसके बाद हिमाचल प्रदेश, यहाँ पे बुंदला और पालनी वाटरफॉल स्थित है। इसके बाद झारखंड को देखिएगा तो यहाँ पे घघरी, हुंडरू, इसके अलावा जोहना, इस प्रकार के जो वाटरफॉल हैं वो लोकेट करते हैं। इसके बाद कर्नाटक में चले आते हैं तो कर्नाटक में ढेर सारे यहाँ दिए हुए हैं, इन्हें देखिएगा। एब्बे जलप्रपात है यानी एब्बे वाटरफॉल है। इसके अलावा एरिसिना है, हेब्बे है, अच्छे अच्छे नाम है। काला हड्डी है, केपा है, कुसल्ली है, इसके अलावा कुदुमारी है, कुंचिकल है, मागोद है, मेकेताडू है या मेकेडातू इसको कहा जाता है। मुथ जलप्रपात है। इसके अलावा साथोड़ी है, सिमका है, चुंची है और उनचल्ली है। बहुत अच्छे अच्छे नाम है तो आराम से याद हो जाएंगे। और वही चीज़ यहाँ इंग्लिश में दी हुई है, इन्हें रिपीट करने की आवश्यकता नहीं है। आप जिस भी माध्यम के हो उन नामों को देख लीजिएगा, क्योंकि नाम जैसे हिंदी में है सेम वही इंग्लिश में है। इसके बाद केरल, केरल में जो जलप्रपात है उनमें आपका अथिरापल्ली या अथिरापिल्ली जो है ये सबसे पहले आता है, ये वाटरफॉल हो गया। इसके अलावा मीनमुट्टी फॉल है, इसके अलावा पालारूबी है, सूचीपाड़ा है, और ये आप देख रहे हैं, ये तुषारगिरी जलप्रपात है, इसे यहाँ पे इंक्लूड कर लीजिएगा। तो इतने सारे जो वाटरफॉल या फॉल्स हैं, ये यहाँ पे उपस्थित हैं। महाराष्ट्र में चलते हैं तो महाराष्ट्र में कुणे है और मालरेश्वर है, ये दोनों फॉल्स आपको दिखाई देते हैं। मध्य प्रदेश में अगर देखा जाए एमपी का, तो यहाँ पे चछाई है, गाथा है, कियोटी है और पांडव है। हालांकि पीछे जो जबलपुर वाला एरिया था वो भी मध्य प्रदेश का ही था, तो उसमें हमने धुआंधार को देखा तो वो सबसे फेमस है, लेकिन उसके अलावा जो है उनकी बात हो रही है। तो यहाँ पे चछाई है, गाथा है, कियोटी है और पांडव है, इन्हें देख लीजिएगा। मेघालय में अगर देखें तो बियोदोन है, यहाँ नीचे देखिए बिशप है, इसके अलावा एलिफेंट है। एलिफेंट फॉल को शिलोंग पीक या शिलोंग शिखर वाला भी कहा जाता है, उस नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा किन्नेम वाटरफॉल है, इसके अलावा लॉन्ग शियोंग है, ये लॉन्ग शियोंग वाटरफॉल है। इसके अलावा मार्गरेट है, नोहका तिलाई है। इसके अतिरिक्त यहाँ लिखा हुआ है, इसे देख लीजिएगा, स्प्रेड ईगल वाटरफॉल, ये भी यहीं पर स्थित है, और स्वीट वाटरफॉल ये भी मेघालय का है। तो मेघालय में ढेर सारे हो गए। उसके बाद मिजोरम में वांतावांग है, इसे आप एकमात्र देख रहे हैं। ओडिशा में देखिएगा जोरडांडा या जोरांडा इसको कहा जाता है, ये बुगुडा के पास जो खांडरा धार जलप्रपात है उसको भी इसमें लिखा हुआ है। तो जितने भी हैं सबको देखते चलिएगा। ये आपका जोरांडा है और ये आपका खांडा धार है। तो खांडा धार कहाँ पे है? ये बुगुडा के पास। इसके बाद तमिलनाडु में आपने पीछे भी देखा है, वही चीज़ यहाँ लिखी हुई है, ये उसी क्रम में लिखा है। देखिए इसमें अंतिरावी है, ये फाइव फॉल्स के नाम से। उसके बाद यहाँ पे बेमान फॉल है, ये पलानी हिल के पास वाले एरिया में स्थित है, इसकी लोकेशन दे रखी है। बियर सोला फॉल आप देख रहे हैं तो ये कोटागिरी वाली लोकेशन है। इसके अलावा चित्रुवी फॉल है, ये स्मॉल फॉल फॉल्स के तौर पे देखा जाता है। इसके अलावा कोर्टालम फॉल है, एल्का फॉल है, इस प्रकार से बहुत सारे हैं। ये वेदेकी फॉल है। इसके बाद थक्कम थक्कम थूटम जो है वो स्थित है। ये सब अजीब अजीब नाम है, तो ये वाटर फॉल्स के हैं, ये स्थान के हिसाब से इनके नाम रखे जाते हैं। उसके बाद आगे चलते हैं, इसमें और भी है, तिरुनवेली फॉल आप देख रहे हैं, थिरुनवेली या तिरुनवेली कहा जाता है, ये है थिरुनवी फॉल के तौर पे भी इसको संबोधित किया जाता है। ये आपका हनी फॉल कहलाता है। इसके बाद यहाँ देख लीजिए, ये पाझ, पाझाया कोटल्लम फॉल कहा जाता है, ये ओल्ड फॉल है। इसके बाद पैकारा फॉल है, ये नीलगिरी वाले क्षेत्र में आता है। नेपचून फॉल है, उसके नीचे ही आप देख रहे हैं पलानी नेशनल पार्क जो है वहाँ पे इसकी लोकेशन है। इसके बाद पुलु अरुवी है, ये टाइगर फॉल कहा जाता है, और इसके नीचे आप पुथु अरुवी को देख रहे हैं, ये न्यू फॉल मिल्क फॉल के तौर पे। और सुरुली फॉल है, ये मदुरई के पास में स्थित है। तो कौन सा कहाँ पर स्थित है, कहाँ से निकलता है या किसी पार्क वगैरह में है, तो वो दे रखा है। फिलहाल इतने सारे आपके तमिलनाडु के हो गए। तमिलनाडु को हालांकि आपने पीछे भी देखा था, लेकिन यहाँ पर इसकी लिस्ट लंबी। इसके बाद रांची, झारखंड का जो एरिया है, वहाँ देखिए तो लोध जलप्रपात आता है, जिसको कि बुद्ध जलप्रपात के नाम से भी जानते हैं, बुद्ध घाट वाटरफॉल कहा जाता है। इसके बाद कर्नाटक में चलते हैं तो कर्नाटक में शिव समुद्रम आपने याद किया होगा, और तमिलनाडु में सिरुवानी वाटरफॉल। इसके नीचे आप देख रहे हैं ये कोडाईकनाल है, तो कोडाईकनाल में थलियार जलप्रपात, जिसे कि रेड रेड टेल कहा जाता है, वो स्थित है।
इसी का नाम है, दोनों एक ही नाम है, मतलब अलग अलग यहाँ संबोधन है, तो थलैयार है और या रेड टेल इसे आप कह सकते हैं। इसके बाद कन्याकुमारी तमिलनाडु वाला एरिया, यहाँ पे वट्टापलाई या वट्टापराई जलप्रपात है जिसे कि आप देख रहे हैं। बिहार में ककोतल है। इसके बाद नीलगिरी को देखिए तो यहाँ पे पायकारा है नीलगिरी क्षेत्र में। नर्मदा मध्य प्रदेश में कपिलधारा, घाट प्रभा कर्नाटक वाला जो एरिया है वहाँ पे कोकक, मयूरभंज ओडिशा यहाँ पे बहेरी पानी जलप्रपात है। पश्चिमी खासी पहाड़ी मेघालय वाला एरिया यहाँ पे लॉन्ग शियांग है। पूर्वी खासी जो हिल्स हैं वहाँ पे नोहा नोहा कालिकाई या नोहा सबंगी, थियांग, किमरेम, इस प्रकार के जो वाटरफॉल हैं वो उपस्थित हैं। डिंडीगुल को देख लीजिए तो डिंडीगुल में थलैयार जो रेड टेल वाला है उसे आपने देखा। उसके बाद सुंदरगढ़ को देखिएगा उड़ीसा, यहाँ पे खांडाधार है। कोरापुट को देखिएगा, कोरा कोरापुट वाली लोकेशन कहाँ पे, उड़ीसा की है, तो यहाँ पे आपका डुडुमा है। इसके बाद वायनाड केरल का है, यहाँ पे सूंचीपारा है। नेल्लौर ये आंध्र का है, तो यहाँ पे पेंचाना कोना है। और उत्तरी कन्नड़ जो कर्नाटक का एरिया है वहाँ पे मंगोड़ है। इस प्रकार से वाटरफॉल्स दिए हुए हैं, तो ढेर सारे हैं, बहुत लंबी लिस्ट है, इसको ध्यान दीजिएगा। यहाँ से तो प्रश्न बनते ही हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अब आगे चलते हैं। देखिए अगली जो लिस्ट है उसमें भारत में वर्षा वितरण के आधार पे वनों का वर्गीकरण किया गया है। मतलब इंडिया का यहाँ पे जो फॉरेस्ट क्लासिफिकेशन है वो दिया दिया गया है, लेकिन उसमें जो बेस बनाया गया है वो रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूशन को बनाया गया है। और वैसे भी आमतौर पे वनों के वितरण के लिए वर्षा को ही आधार बनाया जाता है, मतलब वर्षा की मात्रा कैसी है, तापमान कैसा है, इसी पर सब कुछ डिपेंड करता है। तो वनस्पति का प्रकार यहाँ दिया है, उसके बाद औसत वार्षिक वर्षा सेंटीमीटर में दी है, यहाँ मिलीमीटर नहीं है सेंटीमीटर है, और जोन दिया है। तो देखिए पहले आपका एवरग्रीन फॉरेस्ट है, मतलब सदाबहार वन, तो उसके लिए आप जानते ही हैं कि 200 सेंटीमीटर से भी ज़्यादा वर्षा होनी चाहिए, मतलब उससे ऊपर की बारिश रहेगी तभी इस प्रकार के जो सदाबहार वन होते हैं, यानी जिनमें पत्तियां हमेशा हरित रहती हैं, पतझड़ नहीं होता ऐसा माना जाता है। तो इस प्रकार के जंगल पाए जाएंगे। क्षेत्र कौन सा होना चाहिए, तो आर्द्र होना चाहिए, बिल्कुल जो विषुवत रेखीय जलवायु वाला कंडीशन है वो पैदा होना चाहिए, ये दिया हुआ है। तो भारत में इस प्रकार के वन मिलते हैं। भारत में जो जो जंगल मिलते हैं, जो प्रकार मिलते हैं जंगलों के, वही दे रखे हैं। इसके बाद मानसूनी वन पाए जाते हैं, तो मानसूनी वन में अगर देखिए तो 100 से लेकर 200 सेंटीमीटर की जो वर्षा है वो मिलती है। और ये अर्ध आर्द्र होते हैं, यानी सेमी ह्यूमिड होते हैं, और इनमें पतझड़ की घटना होती है। जब सूखा मौसम आता है तो पत्ते गिर जाते हैं वाष्पीकरण की क्रिया को घटाने के लिए, और जब फिर बारिश होती है या नए पत्ते के आने का सीजन होता है, मौसम अनुकूल होता है, तो नए पत्ते फिर से पेड़ धारण कर लेता है। इसके बाद ड्राई फॉरेस्ट है, तो यहाँ पर वर्षा का स्तर आप समझ ही सकते हैं कि कितना कम हो सकता है, मतलब 100 से 50 के बीच का हो सकता है। और जहाँ एकदम ही कम वर्षा होती है यानी 50 से नीचे, तो वहाँ पे डेजर्ट फॉरेस्ट पाए जाते हैं, और ये बहुत शुष्क होते हैं, रेगिस्तानी इनको कहा जाता है। यहाँ तक हमने देखा। अब इसके बाद आगे चलते हैं। यहाँ पर भारत की कुछ प्रमुख अभ्रक खाने लिखी हुई हैं और उनके जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो दिए हुए हैं। यहाँ जो इसका इंग्लिश वर्जन है उसे ध्यान दीजिएगा, इसमें कहा गया है मेजर माइंस और districts of mica in India. तो इसमें एक तरफ स्टेट का नाम दिया है और दूसरी तरफ जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं और माइनिंग सेंटर्स हैं वो दे रखे हैं। इसमें जिलों के नाम हैं और जो खनन केंद्र हैं वो नाम दिए हुए हैं। तो पहले आंध्र प्रदेश है, आंध्र प्रदेश में विशाखापत्तनम और पश्चिमी गोदावरी, इसके अलावा नेल्लोर, कृष्णा और खम्मन, ये सब दिया हुआ है। इसके बाद राजस्थान में देखिएगा तो जयपुर, सीकर, टोंक, इसके अलावा उदयपुर है, अजमेर है, भीलवाड़ा है और डूंगरपुर है। झारखंड में देखिए हजारीबाग है, मुंगेर, रांची, सिंहभूम, कोडरमा, धनबाद, गया और गिरिडीह, इस प्रकार के हैं। इसके बाद बिहार में देखते हैं तो भागलपुर है, ये रहा। बिहार का जो अधिक, अधिकतर खनिज संसाधन था वो झारखंड के साथ उससे अलग हो गया, तो अक्सर राज्यों को इस प्रकार का घाटा भी उठाना पड़ता है। फिलहाल आगे चलते हैं। इसके बाद देखिए अगले वाले हिस्से में कहा गया है कि भारत के प्रमुख चूना पत्थर के जिले, यहाँ हमने किसको देखा है, ये अभ्रक वाले एरिया को देखा है, मतलब जो माइका वाला क्षेत्र था। अभी इसके बाद देखने वाले हैं जो चूना पत्थर यानी लाइम स्टोन से संबंधित माइनिंग सेंटर है या डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनके नाम और राज्य के नाम साथ में चलेंगे ही। तो एक तरफ राज्य दिया है, दूसरी तरफ डिस्ट्रिक्ट और माइनिंग सेंटर दे, दे रखा है। इसे देखिएगा, तमिलनाडु है, कोयम्बटूर, मदुरी, सेलम, ये वाला एरिया। उसके बाद मध्य प्रदेश में जबलपुर, रीवा, सतना, सागर, बैतूल और दमोह, ये कैसे हैं, खनन केंद्र है जहाँ से कि चूना पत्थर निकलता है। उसके बाद हिमाचल को देखिएगा तो बिलासपुर, चंबा, कांगड़ा, यहाँ से चूना पत्थर का उत्पादन यानी लाइम स्टोन का प्रोडक्शन होता है, खनन होता है यहाँ से। उसके बाद छत्तीसगढ़ को देखिएगा, एमपी का हिस्सा, तो यहाँ पे बिलासपुर है, रायगढ़ है, बस्तर है, जहाँ से इस प्रकार का प्रोडक्शन हो सकता है। गुजरात में अगर देखें तो यहाँ पे खेड़ा, सूरत, अमरेली और जूनागढ़ आते हैं। तेलंगाना में अगर देखें तो नलगोंडा और खम्मन आते हैं। आंध्र में अगर देखें तो कुडप्पा है, गुंटूर है, कुरनूल है और कृष्णा है, ये सब आते हैं। इसके बाद महाराष्ट्र को देखिएगा तो महाराष्ट्र में अहमदनगर है, यवतमाल है, इसके अलावा बिलासपुर है, चंबा, कांगड़ा, चंद्रपुर, नांदेड़, इस प्रकार के क्षेत्र आते हैं। कर्नाटक में अगर देखते हैं तो चित्रदुर्ग, मैसूर, उत्तर कन्नड़, ये वाले एरिया हैं। उसके अलावा तुमकुर, बेलगाम, बीजापुर, ये सब एरिया जो है ये लाइमस्टोन प्रोडक्शन या उसकी माइनिंग के लिए जाने जाते हैं। इसके बाद राजस्थान में चले आते हैं तो राजस्थान में बीकानेर, चित्तौड़ मतलब चित्तौड़गढ़, उसके अलावा डूंगरपुर, कोटा, नागौर, पाली, अजमेर, अलवर, इस प्रकार के क्षेत्र आते हैं। और अन्य में अगर देखा जाए, मतलब कुछ फुटकर स्थानों से भी प्राप्त होता है, तो वो फुटकर स्थानों के नाम ऐसे ही दे रखे हैं, जैसे कि दार्जिलिंग है, यहाँ पे जम्मू है, इसके अलावा अम्बाला है, महेंद्रगढ़ है, मिर्जापुर है यूपी का, देहरादून है उत्तराखंड का, मसूरी है उत्तराखंड का। तो यहाँ से भी कुछ हल्की फुल्की मात्रा में प्रोडक्शन हो जाता है, इसे हम लोग देख रहे थे। इसके बाद आगे चलते हैं। अब यहाँ पे डोलोमाइट खनन केंद्र दिए हुए हैं। पीछे हमने लाइमस्टोन को देखा, उससे पहले हमने माइका को देखा, अभी डोलोमाइट को देखते हैं। तो एक तरफ राज्य दिया है जैसे पीछे था, और डिस्ट्रिक्ट और माइनिंग सेंटर यहाँ पे दे रखे हैं। तो ओडिशा है, इसके बाद यहाँ छत्तीसगढ़ है, आंध्र है, झारखंड है, राजस्थान है और कर्नाटक है और कुछ फुटकर है। तो पहले ओडिशा को देखते हैं। ओडिशा में गंगापुर, कोरापुट, संबलपुर, सुंदरगढ़, यहाँ से डोलोमाइट का खनन होता है। उसके बाद छत्तीसगढ़ में चलते हैं तो छत्तीसगढ़ में आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे बस्तर है, बिलासपुर है, दुर्ग है, रायगढ़ है, यहाँ से प्रोडक्शन होता है। इसके बाद आंध्र में चलते हैं तो यहाँ अनंतपुर है, कुरनूल है और खम्मन है, जो कि डोलोमाइट के उत्पादन के लिए या उसके माइनिंग सेंटर के तौर पे जाने जाते हैं। इसके बाद झारखंड में चाईबासा, पलामू और सिंहभूम, यहाँ से इसका उत्पादन होता है। राजस्थान में अगर देखें तो यहाँ अच्छी खासी लिस्ट है, जिसमें कि आप अजमेर को देख रहे हैं, अलवर है, भीलवाड़ा है, जयपुर है, जैसलमेर है, जोधपुर है।
यहाँ आप देख रहे हैं। और झुंझुनू देखिए बीच में एक छूट गया है जो कि इंग्लिश में दिया है, हिंदी में नहीं दिया है, वहाँ फीलिंग दी ब्लैंक है, तो फीलिंग दी ब्लैंक को हम लोग भर लेते हैं, झुंझुनू होगा, ठीक है। उसके बाद जोधपुर, नागौर, पाली, सवाई, सवाई माधोपुर और उसके बाद सीकर और उदयपुर, ये जो एरिया है ये डोलोमाइट के माइनिंग सेंटर के तौर पे देखे जाते हैं। कर्नाटक को अगर आप देखें तो यहाँ पे बेलगाम, बीजापुर, चित्रदुर्ग, मैसूर, उत्तर कन्नड़, तुमकुर, इस प्रकार के क्षेत्र हैं जहाँ से इनकी माइनिंग होती है। और अदर्स में अगर देखें तो अरुणाचल का नाम आता है, यहाँ से भी कुछ मात्रा में प्राप्त होता है। और उसके बाद जो प्रोडक्शन है उसमें हरियाणा है, हिमाचल है, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल। लेकिन ये बहुत बड़े केंद्र नहीं है, ये फुटकर हैं और बाकी जो बड़े वाले हैं वो आपने ऊपर ही देख रखे हैं। इसके बाद अब आगे चलते हैं। यहाँ देखिए स्वर्णिम चतुर्भुज गलियारा और उसकी लंबाई दे रखी है, मतलब गोल्डन जो क्वाड्रिलेटरल कॉरिडोर है और उसकी लेंथ, उसे आप देख रहे हैं। तो दिल्ली मुंबई इसकी जो लेंथ है यहाँ पे ये कितनी है, 1419 है। उसके बाद मुंबई चेन्नई इसकी 1290 है। कोलकाता चेन्नई, कोलकाता चेन्नई का जो लेंथ दिया है वो सोलह सौ चौरासी है और दिल्ली कोलकाता का दिया है चौदह सौ तिरपन। ये सब किलोमीटर में है और हम लोग पढ़ क्या रहे हैं, ये गोल्डन क्वाड्रिलेटरल जो कॉरिडोर है उनके बारे में देख रहे हैं। इसके बाद अगला आपका रेलवे जोन है। भारत के 18 रेलवे जोन, उनकी स्थापना का वर्ष और उसके जो हेडक्वार्टर्स हैं वो दे रखे हैं। वही चीज़ इंग्लिश में नीचे लिखी है कि एटीन, एटीन जो यहाँ पे रेलवे जोन है भारत के वो दिए हुए हैं, ईयर ऑफ फॉर्मेशन दिया है और देयर हेडक्वार्टर्स दिए हुए हैं। तो लिस्ट में आप एक तरफ सीरियल नंबर देख रहे हैं, फिर जोन का नाम देख रहे हैं, स्थापना वर्ष देख रहे हैं और हेडक्वार्टर का नाम देख रहे हैं। क्रम से देखते चलिए, अट्ठारह टोटल है। तो इसमें पहला नंबर आता है, यहाँ देखिएगा दक्षिणी जोन यानी साउदर्न जोन है। इसका जो एस्टेब्लिशमेंट या फॉर्मेशन का ईयर है वो है चौदह अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन, ये तारीख लिखी हुई है। मुख्यालय कहाँ पे है, हेडक्वार्टर है चेन्नई। उसके बाद मध्य यानी जो सेंट्रल जोन है रेलवे का, उसका स्थापना का समय है पाँच नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन। यहाँ डेट आप देख रहे हैं फाइव इलेवन नाइनटीन फिफ्टी वन। इसका जो मुख्यालय है वो सी एस टी है, मतलब छत्र, छत्रपति शिवाजी टर्मिनल मुंबई। इसके बाद यहाँ पश्चिमी जो जोन है उसको देख लीजिएगा, पहले दिशा के हिसाब से, फिर जो कोण है मतलब जो एंगल वाइज होता है उसको भी देखेंगे। तो वेस्टर्न वाला जो है इसकी स्थापना का वर्ष है फाइव इलेवन नाइनटीन फिफ्टी वन यानी पाँच नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन, दोनों का सेम है, ध्यान दीजिएगा। तो ये मुंबई का जो चर्च गेट वाला एरिया है उसको कवर करता है, मतलब वहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है। उसके बाद देखिए ये दोनों का हेडक्वार्टर जो है वो मुंबई में ही है, ध्यान दीजिएगा, इसका सी एस टी है और इसका चर्च गेट। इसके बाद नेक्स्ट है उत्तरी नॉर्दर्न, चौथे नंबर पे आप देख रहे हैं नॉर्दर्न को। तो इसकी जो स्थापना का वर्ष है वो है चौदह अप्रैल उन्नीस सौ बावन, यहाँ ध्यान दीजिएगा, और नई दिल्ली इसका हेडक्वार्टर है। उसके बाद नॉर्थ ईस्टर्न है, यहाँ तक तो हमने उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम देखा है, अभी जो कोण यहाँ पे दिशा के रूप में कोण होते हैं उनको हम देख रहे हैं। तो उत्तर पूर्वी जो नॉर्थ ईस्टर्न है उसकी स्थापना का वर्ष है चौदह अप्रैल उन्नीस सौ बावन, गोरखपुर इसका मुख्यालय हेडक्वार्टर है, इसको ध्यान दीजिएगा, यूपी का है। इसके बाद दक्षिण पूर्वी यानी साउथ ईस्टर्न वाला जो पार्ट है उसमें अगर देखें, मतलब ये वाला जो जोन है इसकी स्थापना का समय है एक अगस्त उन्नीस सौ पचपन, ये बाद में स्थापित होता है, सबसे पुराने वाले जो है सबसे ऊपर लिखे हुए हैं। तो एक अगस्त 1955 ये इसकी स्थापना का वर्ष हो गया। कोलकाता इसका हेडक्वार्टर है। उसी के नीचे ईस्टर्न वाला है, तो ईस्टर्न वाले की स्थापना का वर्ष है एक अगस्त 1955, सेम है दोनों की डेट, और कोलकाता इसका भी हेडक्वार्टर है। उसके बाद अब आगे चलते हैं, आठवें नंबर को देखिए तो उत्तर पूर्वी सीमांत यानी जो north eastern frontier railway zone है वो दे रखा है।
पंद्रह एक उन्नीस सौ अट्ठावन, मतलब पंद्रह ये जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन की बात है। मलीगांव गुवाहाटी वाला जो क्षेत्र है वो इसका हेडक्वार्टर है। उसके बाद दक्षिण मध्य यानी सब सेंट्रल जो है, माफ कीजिएगा साउथ सेंट्रल, इसकी जो स्थापना का वर्ष है वो है दो अक्टूबर, यहाँ गांधी जी के जन्म दिवस से शुरू होता है, तो दो अक्टूबर उन्नीस सौ छाछठ सिकंदराबाद इसका हेडक्वार्टर है। उसके बाद देखते हैं पूर्व मध्य को यानी ईस्ट सेंट्रल को, तो इसका जो स्थापना का वर्ष है वो है एक अक्टूबर 2002, हाजीपुर इसका हेडक्वार्टर है, यहाँ पर आप देख रहे हैं। इसके बाद नॉर्थ वेस्टर्न है तो एक अक्टूबर 2002 इसकी भी स्थापना का वर्ष है, जयपुर इसका हेडक्वार्टर है। और ईस्ट कोस्ट वाला जो रेलवे जोन है ये बारहवां है, तो बारहवें नंबर को यहाँ देख लीजिए स्थापना का वर्ष ये है एक अप्रैल 2003, इसे बाद वाले हैं, भुवनेश्वर इसका हेडक्वार्टर है। अभी लिस्ट समाप्त नहीं हुई है, इनकी संख्या अट्ठारह है, आप जानते हैं। तो उत्तर मध्य को देख लीजिएगा, नॉर्थ सेंट्रल, इसकी जो स्थापना का वर्ष है वो एक अप्रैल 2003 है, इलाहाबाद यानी प्रयागराज इसका मुख्यालय है। इसके बाद दक्षिण पूर्व मध्य यानी साउथ ईस्ट सेंट्रल, इसकी जो स्थापना का वर्ष है वो है एक अप्रैल 2003, बिलासपुर इसका हेडक्वार्टर है। दक्षिण पश्चिमी यानी साउथ वेस्टर्न, इसका जो हेडक्वार्टर है वो है हुबली और स्थापना का वर्ष यहाँ देख लीजिएगा या शुरुआत का वर्ष वो है एक अप्रैल 2003। इसके बाद वेस्ट सेंट्रल आप देख रहे हैं, ये जो वेस्ट सेंट्रल है यानी पश्चिमी मध्य है, इसकी स्थापना का वर्ष यहाँ दिया हुआ है एक अप्रैल 2003, जबलपुर इसका मुख्यालय है। मेट्रो रेलवे कोलकाता, यहाँ आप देख रहे हैं इकतीस दिसंबर 2010 यानी साल का जो अंतिम दिन था 2010 में, वहां पे इसकी स्थापना का वर्ष है। कोलकाता इसका हेडक्वार्टर है। उसके ठीक नीचे आप देख रहे हैं दक्षिणी तट, तट रेलवे या तटीय रेलवे, ये जो जोन है साउदर्न कोस्ट या कोस्टल रेलवे इसको कहा जाता है। तो 27 फरवरी 2019 ये इसकी स्थापना का वर्ष है, विशाखापत्तनम इसका हेडक्वार्टर है। यहाँ तक हमने 18 जो रेलवे जोन थे उन्हें देखा, उनके मुख्यालयों को देखा और उनकी स्थापना का जो समय है उसे देखा। अब इसके बाद आगे चलते हैं। आगे दिया हुआ है विभिन्न क्रांतियां और उससे संबंधित फसलें, तो various revolutions and related crops या फील्ड। तो किस क्रांति का संबंध किस चीज़ से है, इससे प्रश्न बनते ही बनते हैं। आइए देखते हैं। पहले रजत क्रांति है, इसी प्रकार से नीली पीली हरी गुलाबी, यहाँ जो सतरंगी क्रांति आपको दिखाई दे रही है उसे देखना है। तो सबसे पहले आपकी रजत क्रांति है यानी सिल्वर रिवॉल्यूशन, तो ये संबंधित क्षेत्र इसका क्या है, एक प्रोडक्शन है यानी अंडा उत्पादन है। उसके बाद ब्राउन रिवॉल्यूशन यानी भूरी क्रांति है, तो गैर परंपरागत ऊर्जा और उर्वरक उत्पादन, ये इसका स्रोत, यहाँ पे स्रोत या क्षेत्र आप मान सकते हैं, यानी production of non conventional energy and fertiliser, इसमें भूरी क्रांति में इसी का उत्पादन होता है। उसके बाद ब्लू रिवॉल्यूशन को आप देख रहे हैं तो ये मत्स्य उत्पादन से यानी फिश प्रोडक्शन से जुड़ी हुई है। लाल क्रांति का संबंध मांस उत्पादन से भी है, हालांकि गुलाबी क्रांति के तौर पर भी इसको देखा जाता है, और टमाटर उत्पादन से है, मूल रूप से टोमेटो प्रोडक्शन जो है उससे जुड़ा हुआ है। इसके बाद गोल क्रांति, गोल क्रांति का संबंध आलू उत्पादन से है यानी पोटैटो प्रोडक्शन से। यहाँ पर गोल क्रांति को आप ये मत समझ लीजिएगा कि ये अंडा उत्पादन से है, रजत क्रांति का संबंध अंडा उत्पादन से है और गोल क्रांति का संबंध आलू उत्पादन से है। इसके बाद सदाबहार हरित क्रांति को देख रहे हैं आप, जो कि सेकेंड ग्रीन रिवॉल्यूशन के तौर पे जानी जाती है। तो कृषि उत्पादन को दोगुना करना और टिकाऊ कृषि, ये इसका पर्पज है, मतलब यही कहा गया है कि doubling agricultural production and sustainable agriculture. इसके बाद स्वर्ण क्रांति या सुनहरी क्रांति, गोल्डन रिवॉल्यूशन, इसका संबंध फ्रूट प्रोडक्शन से है। इसके बाद चलते हैं आगे, यहाँ देखिए एक चीज ध्यान दीजिएगा कि यहाँ जो गोल्डन रिवॉल्यूशन लिखी हुई है, सुनहरी स्वर्ण क्रांति, इसमें सिर्फ फल उत्पादन ही नहीं है बल्कि हॉर्टिको हॉर्टिकल्चर वाले जितने भी एरिया आते हैं, मतलब फल सब्जी आदि जितने भी उत्पादन होते हैं वो सब शामिल हैं, और कहीं कहीं शहद उत्पादन को भी इससे जोड़कर देखते हैं, यानी हनी प्रोडक्शन को। फिलहाल हॉर्टिकल्चर का पूरा एरिया। उसके बाद इंद्रधनुषी क्रांति को आप देख लीजिए, रेनबो रिवॉल्यूशन को, तो इसमें कृषि संबंधी समग्र क्रांति की बात कही गई है और फसल उत्पादन में विभिन्नता लाना ये इसका पर्पस है। वही चीज़ नीचे कही गई है कि इंटीग्रेशन या इंटीग्रेटेड जो एग्रीकल्चर है इस प्रकार की ये रिवॉल्यूशन है, और डाइवर्सिफिकेशन जो क्रॉप प्रोडक्शन है उसका करने की बात कही जा रही है, मतलब पूरा डाइवर्सिफाइड करके अच्छा खा, अच्छी खासी मात्रा में उत्पादन किया जाए। इसके बाद अमृत रिवॉल्यूशन आप देख रहे हैं, तो ये नदियों को जोड़ने की योजना है, मतलब रिवर कनेक्शन का इसमें पूरा प्लान है। इसके बाद कृष्ण क्रांति यानी ब्लैक रिवॉल्यूशन, इसको काली क्रांति भी कहा जाता है, तो खनिज तेल के क्षेत्र में आत्मनिर्भरता लाने के लिए प्रयास इसमें किया जा किया गया है। इसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे पिंक रिवॉल्यूशन है, तो झींगा मछली के उत्पादन से ये जुड़ी हुई है। कहीं कहीं मांस उत्पादन से भी इसको जोड़कर देखा जाता है, लेकिन एक्चुअल जो इसका कनेक्शन है वो किससे है, वो झींगा मछली के उत्पादन से। इसके बाद पीली क्रांति, ये तिलहन उत्पादन से है, तेल उत्पन्न करने वाली जो फसलें होती हैं जिसमें कि सरसों है, इसके अलावा तीसी है, जितने भी तेल, तेल उत्पन्न करने वाली फसलें होती हैं मुख्य रूप से उनके प्रोडक्शन से, ऑयल सीड प्रोडक्शन, ये इसमें एरिया है। हरित क्रांति का संबंध एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन से है, और जो श्वेत क्रांति है इसका संबंध दुग्ध उत्पादन यानी मिल्क प्रोडक्शन से है। इतना हमने देखा। अब आगे चलते हैं, यहाँ देखिए कृषि संबंधी कुछ महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संस्थान दिए हैं, ये अंतर्राष्ट्रीय है, इन्हें देखना है। तो देखिए यहाँ पे कहा गया है important international institutes of agriculture. पहला है आपका खाद्य एवं कृषि संगठन F F F A O, इस प्रकार से आप देखते हैं लिखा हुआ, जो खाने के सामान या पैकेट आदि होते हैं उनपे एफ ए ओ, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। तो इसका जो देश है वो कौन सा है, रोम यानी इटली आपका पड़ेगा। उसके बाद देख लीजिए अगला वाला है विश्व मौसम विज्ञान संगठन यानी डब्ल्यू एम ओ यानी वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, ये इसका शॉर्टकट हो गया और ये पूरा नाम हो गया। जिनेवा स्विट्जरलैंड, ये इसका क्षेत्र है, मतलब देश का नाम जिनेवा है और स्थान जो है इसके मुख्यालय का वो यहाँ पे, माफ कीजिएगा, देश का नाम स्विट्जरलैंड है और जो मुख्यालय का नाम है वो जिनेवा है। इसके बाद खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान, इसे इंग्लिश में कहते हैं फूड पॉलिसी रिसर्च इंस्टीट्यूट, तो ये वाशिंगटन डीसी में है, संयुक्त राज्य अमेरिका, मतलब इसका मुख्यालय। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये आपका मनीला फिलीपींस में है। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय, यहाँ नीचे देखिए अंतर्राष्ट्रीय उष्णकटिबंधीय कृषि संस्थान यानी international institute of tropical agriculture, ये अबादान नाइजीरिया में है। अबादान कहाँ पे है, ये नाइजीरिया में। इसके बाद आगे चलते हैं, अब देखिए नीचे एक और टेबल है, इसमें कहा जा रहा है कि प्रमुख बोर्ड और उसके मुख्यालय, अब ये देशी हैं विदेशी नहीं है। अभी तक हमने इंटरनेशनल देखा है, अभी नेशनल लेवल पर यहाँ मेजर बोर्ड्स और उनके जो हेडक्वार्टर्स हैं उन्हें देखने वाले हैं। एक तरफ बोर्ड्स के नाम लिखे हैं और दूसरी तरफ स्थान का नाम लिखा हुआ है। तो भारतीय कॉफी बोर्ड यानी coffee board of India Bengaluru इसका हेडक्वार्टर है। उसके बाद रबर बोर्ड ऑफ इंडिया यानी भारतीय रबर बोर्ड, इसका कोट्टायम केरल में है।
भारतीय चाय बोर्ड यानी tea board of India, Kolkata Paschim Bengal में इसका मुख्यालय है। Tobacco board of India, Guntur Andhra Pradesh में इसका मुख्यालय है। Spices board of India, masala board जो है वो कहाँ पे है? इसका मुख्यालय कोच्चि केरल में है। और भारतीय अंगूर प्रसंस्करण बोर्ड यानी इंडियन ग्रेप प्रोसेसिंग बोर्ड, ये जो है ये कहाँ पे है? इसका मुख्यालय है पुणे महाराष्ट्र में। और राष्ट्रीय जूट बोर्ड यानी नेशनल जूट बोर्ड, इसका जो मुख्यालय है वो कोलकाता पश्चिम बंगाल में है। और राष्ट्रीय मत्स्य विभाग बोर्ड यानी नेशनल फिशरीज डेवलपमेंट बोर्ड, ये हैदराबाद तेलंगाना में पड़ेगा, मतलब इसका जो हेडक्वार्टर है वो दे रखा है। अब नेक्स्ट यहाँ देखिए अगली टेबल बनी हुई है, इसमें वेजिटेशन का नाम दिया है और उनका वर्गीकरण किया है, मतलब उनका क्लासिफिकेशन करके बताया हुआ है। तो पहले है ट्रोपोफाइट, इस प्रकार से पूछा जाता है कि ट्रोपोफाइट में किस प्रकार की प्रजाति वाले या कौन से गुणवत्ता वाले पौधे आते हैं, या रिवर्स भी पूछ सकता है कि उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में वन और घास वाली वनस्पतियों को निम्नलिखित में से कहा जाता है। तो उन विकल्पों में से एक ये भी रहेगा, तो आपको पहचानना रहेगा। ध्यान से देखिएगा, इसे थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। और देखिए अब देखिए यहाँ पे ट्रोपोफाइट है, इसमें कहा गया है कि उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में वन और घास वाली वनस्पतियां इन्हें कहा जाता है, मतलब ट्रोपोफाइट के नाम से इनको संबोधित किया जाता है। Forest and grass vegetation in tropical area. इसके बाद हाइड्रोफाइट है, तो जल की ऊपरी सतह पर ये उगती हैं इस प्रकार की वनस्पतियां, vegetation grow on the surface of water. इसके बाद हाइग्रोफाइट है, तो बहुत ज़्यादा हाइग्रो मतलब यहाँ पे आर्द्रता की बात हो रही है, यानी जो मॉइस्चर है उसकी बात हो रही है। तो अधिक आर्द्रता वाले क्षेत्रों में जो वनस्पतियां पाई जाती हैं उनको हाइग्रोफाइट कहा जाता है। वही चीज़ इंग्लिश में बताई गई है कि vegetation found in area with high humidity. इसके बाद जेरोफाइट है, तो ये मरुस्थलीय क्षेत्र में पैदा होते हैं, तो आपने पढ़ा ही होगा, बहुत प्रसिद्ध है। उष्णकटिबंधीय जो मरुस्थल होते हैं वहां पे पाई जाने वाली जो वेजिटेशन होती है उनको जेरोफाइट्स कहा जाता है। इसके बाद मेसोफाइट है, तो ये जो टेम्परेट जोनल एरिया होते हैं, मतलब टैगा वनस्पतियां होती हैं, उनको कहा जाता है। इसके बाद क्रायोफाइट को आप देख लीजिए, तो क्रायो का मतलब होता है कम, कम टेम्परेचर, मतलब टेम्परेचर की वहाँ पे कमी रहती है। तो ये शीत कटिबंधीय जो टुंड्रा वनस्पतियाँ होती हैं, मतलब जो यहाँ पे जोन होता है वो कैसा होता है, टुंड्रा जोन होता है, उसमें भी शीत कटिबंध है यानी बहुत ज़्यादा ठंडी जलवायु होती है, वहाँ पे पाई जाने वाले वाली जो वनस्पतियाँ होती हैं उनको कहा जाता है। और ये ऐसे क्षेत्र होते हैं जहाँ पे आमतौर पे कुछ उगता नहीं है, और जो उगता है वो इसी प्रकार का होता है, लाइकेन और काई तरह की जो वनस्पतियाँ होती हैं वो पाई जाती हैं। इसके बाद हेलोफाइट को आप देख रहे हैं, तो हेलोफाइट का मतलब यहाँ पे ये नमकीन मिट्टी में पैदा होने वाली वनस्पतियां हैं, जैसे कि मैंग्रोव, वहाँ पानी कैसा होता है, खारा पानी होता है, तो सेलाइन जो सॉइल होती है या उस प्रकार की जो वेजिटेशन होती है उसको हेलोफाइट के नाम से संबोधित किया जाता है। इसके बाद लिथोफाइट, तो लिथोफाइट जो है इस प्रकार की वनस्पतियां या वेजिटेशन ये कठोर चट्टानों पर पैदा होते हैं, जो हार्ड रॉक्स होती हैं उन पर इनका जन्म होता है। इसके बाद पायरोफाइट को आप देख रहे हैं, तो ये फायर रेजिस्टेंट प्लांट होते हैं, मतलब इनके अंदर खुद आग बुझाने वाले इंस्ट्रूमेंट होते हैं या सिस्टम होता है, आग लगती भी है तो इसको ये बुझाने का काम करते हैं। अक्सर जो घने जंगल होते हैं उनमें इनकी उपस्थिति होती है। तो फिलहाल ये अग्नि प्रतिरोधी वनस्पतियां होती हैं, यहाँ तक हमने देखा। इसके बाद अब आगे चलते हैं, यहाँ देखिए कुछ चीज़ें और हैं। विश्व की प्रमुख जो महत्वपूर्ण जल संधियां हैं उनके नाम दिए हुए हैं। अब यहाँ पे नाम दिया है कौन से सागर को या कौन सी जो वाटर बॉडी है उसको ये जोड़ने का काम करती है, इनकी लोकेशन क्या है वो सब दी हुई है। तो आइए इन स्ट्रेट्स को देखते हैं। पहली आपकी मैगनल स्ट्रेट है और ये किसको जोड़ती है, तो यहाँ पे ये पैसिफिक को साउथ अटलांटिक ओशियन से जोड़ने का काम करती है।
इसकी स्थिति कहाँ पे है? लोकेशन है चिली में। इसके बाद मकासुर स्ट्रेट है या मकासर स्ट्रेट इसको कहा जाता है। ये जावा सी को सेलिबीज सी से जोड़ने का काम करती है या सी ऑफ सेलिबीज से जोड़ने का काम करती है। इंडोनेशिया इसकी लोकेशन है। इसके बाद सुंडा स्ट्रेट है आपकी, तो ये जावा सागर को हिंद महासागर से जोड़ने का काम करती है। इंडोनेशिया इसकी भी लोकेशन है। इसके बाद हॉर्मूज की स्ट्रेट है, हार्मूज, स्ट्रेट ऑफ हार्मूज या हार्मूज की जल संधि आप कह सकते हैं। तो ये फारस की खाड़ी को ओमान की खाड़ी से कनेक्ट करने का काम करती है। ओमान और ईरान इसकी लोकेशन है। यहाँ वही कहा गया है, Persian Gulf and Gulf of Oman, इनको ये कनेक्ट करती है। इसके बाद ओरंटो स्ट्रेट आपको दिखाई दे रही है, ये एड्रियाटिक सी को आयोनियन सी जो है उससे कनेक्ट करने का काम करती है। यहाँ दोनों जो सी हैं उनके नाम दिए हैं, तो आप मैप में इनकी लोकेशन भी देख लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे इसके, इसकी जो लोकेशन है वो दे रखी है इटली, अल्बानिया, ये इनकी स्थिति है। तो स्थिति का नाम कम ही पूछता है, ज़्यादातर जोड़ने वाला पूछता है, लेकिन प्रश्न कैसे भी बन सकता है, मतलब कुछ कहा नहीं जा सकता, तो सब कुछ देखिएगा। उसके बाद बाब अल मंडेल की जो जल संधि है ये तो आप जानते ही हैं कि ये लाल सागर को अदन की खाड़ी से जोड़ने का काम करती है, मतलब रेड सी को गल्फ ऑफ अदन से कनेक्ट करती है। यमन जिबूती वाली लोकेशन इसकी है। कुक स्ट्रेट जो है ये दक्षिणी प्रशांत महासागर वाली लोकेशन है और यहाँ ये न्यूजीलैंड का जो उत्तरी और दक्षिणी द्वीपीय आइलैंड वाला पोर्शन है वहाँ पे स्थित है। मोजाम्बिक चैनल की अगर बात करें तो ये हिंद महासागर से कनेक्ट होता है और मोजाम्बिक मालागासी वाली लोकेशन इसकी दिखाई देती है। इसके बाद नॉर्थ चैनल को अगर देखा जाए तो ये आयरिश सागर और अटलांटिक महासागर को कनेक्ट करता है। आयरलैंड इंग्लैंड इसकी लोकेशन है। टॉरेस स्ट्रेट को अगर देखें तो ये अराफुरा सी और पापुआ की जो गल्फ है या गल्फ ऑफ पापुआ है उसको कनेक्ट करने का काम करती है। पापुआ न्यू गिनी ऑस्ट्रेलिया इसकी लोकेशन है। इसके बाद बॉस स्ट्रेट आप देख रहे हैं ये वाली, तो तस्मान सी और साउथ सी जो है उसको ये कनेक्ट करने का काम करता है। ऑस्ट्रेलिया इसकी लोकेशन है। बेरिंग स्ट्रेट को आप देख लीजिए तो ये बेरिंग सी को चुकची सी से जोड़ने का काम करता है। नाम अच्छा है चुकची, तो आराम से याद हो जाएगा। अलास्का रूस इसकी लोकेशन है। इसके बाद नेक्स्ट बोनीफेसियो, ये जो बोनीफेसियो है इसकी यहाँ पे स्थिति है भूमध्य सागर, कोर्सिया सार्डिनिया ये इसकी लोकेशन है। इसके बाद बास्पोरस स्ट्रेट को आप देख रहे हैं तो ये जो बास्पोरस स्ट्रेट है ये काला सागर को मरमरा सागर से जोड़ने का काम करती है, मतलब ब्लैक सी को ये मरमरा सी से कनेक्ट करती है। तुर्की इसकी लोकेशन। इसके बाद डर्डनलेज जो स्ट्रेट है उसका नाम दिया हुआ है, यहाँ इसकी स्थिति देखिएगा, ये वाली मरमरा सी को ये एजियन सी से जोड़ने का काम करती है। तुर्की इसकी भी लोकेशन है, दोनों की लोकेशन क्या है, तुर्की है। इसके बाद यूकॉटन स्ट्रेट है तो ये मैक्सिको की जो खाड़ी है उसको कैरिबियन सी से जोड़ने का काम करती है, मतलब गल्फ ऑफ मैक्सिको को, मैक्सिको को ये कनेक्ट करती है कैरिबियन सी से। इसकी जो लोकेशन है वो मैक्सिको क्यूबा वाली है। इसके बाद मेरिसा या मैसिना जो स्टेट है उसके बारे में कहा गया है, ये भूमध्य सागर यानी मेडिटेरियन वाली जोन में है। सिसिली इटली वाला जो एरिया है वहाँ पे इसकी लोकेशन है। इसके बाद डोवर स्ट्रेट आप देख रहे हैं तो ये इंग्लिश चैनल और जो नॉर्थ सी है उसको कनेक्ट करने का काम करती है, ये इसकी स्थिति है। इससे इससे बहुत बहुत बार प्रश्न पूछे जा चुके हैं। इसके बाद देखिए इंग्लैंड फ्रांस इसकी लोकेशन है। इसके बाद फ्लोरिडा स्टेट को देखिएगा तो मैक्सिको की खाड़ी और अटलांटिक महासागर को ये कनेक्ट करती है। संयुक्त राज्य अमेरिका क्यूबा इसकी लोकेशन है। इसके बाद हडसन की जल संधि है तो हडसन की खाड़ी और अटलांटिक महासागर को ये कनेक्ट करने का काम करती है।
मतलब इसमें देख रहे हैं आप बे ऑफ हडसन है और अटलांटिक ओशियन है, कनाडा इसकी लोकेशन है। इसके बाद जिब्राल्टर स्ट्रेट आप देख रहे हैं तो मेडिटेरियन सी और अटलांटिक ओशियन को ये जोड़ने का काम करती है। स्पेन मोरक्को इसकी लोकेशन है। तातार जल संधि या तातार स्ट्रेट को आप देख लीजिए तो ये जापान सी जो है इसको ओखोटस्क सी से जोड़ने का काम करती है। रूस का जो पूर्वी रूस वाला सखालिन आइलैंड वाला एरिया है उससे जुड़ी हुई है, उसकी लोकेशन आप बता रहे हैं इसमें, इसे देख लीजिएगा। उसके बाद अब आगे चलते हैं, यहाँ देखिए फोवेक्स स्ट्रेट के बारे में कहा गया है। तो फोवेक्स स्ट्रेट जो है ये दक्षिणी प्रशांत महासागर वाला जो एरिया है उसको कनेक्ट करने का काम करती है। साउदर्न पैसिफिक ओशियन, न्यूजीलैंड का जो दक्षिणी द्वीप है स्टीवर्ड द्वीप या स्टीवर्ड आइलैंड, उससे उससे इसकी जो, जो लोकेशन है वो जुड़ी हुई है। इसके बाद सुंगारू जल संधि को आप देख रहे हैं, सुंगारू स्ट्रेट को देखिएगा यहाँ पे है, ये जापान सागर और प्रशांत महासागर को जोड़ने का काम करती है, मतलब सी ऑफ जापान और पैसिफिक ओशियन। जापान का जो होकैडो होन्शू आइलैंड वाला एरिया है वो इसकी लोकेशन है। इसके बाद डेविस स्ट्रेट को देखिएगा, बैफिन की खाड़ी और अटलांटिक महासागर को ये जोड़ने का काम करती है। ग्रीनलैंड कनाडा वाली लोकेशन इसकी है। डेनमार्क स्ट्रेट को देखिए तो उत्तरी अटलांटिक और आर्कटिक महासागर ये जोड़ने वाला इसका एरिया है, मतलब इन दोनों को कनेक्ट करती है। और ग्रीनलैंड आइलैंड वाला जो एरिया है वो इसका है। उसके बाद फार्मोसा स्ट्रेट आप देख रहे हैं तो ये दक्षिणी चीन सागर को पूर्वी चीन सागर से कनेक्ट करने का काम करता है, मतलब साउथ चाइना सी को ईस्ट चाइना सी से इंटरलिंक करता है। और चीन ताइवान इसकी लोकेशन है। इसके बाद मलक्का स्ट्रेट आप देख लीजिए तो ये अंडमान सागर और दक्षिणी चीन को यहाँ पे जोड़ने का काम करता है। और इसमें जो इसकी लोकेशन है वो इंडोनेशिया मलेशिया वाली है। इसके बाद पाक जल संधि या पाक स्ट्रेट को आप देख रहे हैं तो ये पाक खाड़ी को बंगाल की खाड़ी से जोड़ने का काम करता है। यहाँ आप देख लीजिए इसमें जो पाक गल्फ है और बे ऑफ गल्फ है, बे ऑफ बंगाल है, उसको ये आपस में कनेक्ट करता है। और उसी के बारे में कहा गया है इसकी लोकेशन है भारत श्रीलंका, मतलब इंडिया श्रीलंका, ये जो पास वाला एरिया है इसमें दिया हुआ है। इतना हमने देखा। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पे कुछ गर्त दिए हुए हैं, मतलब जो ट्रेंच है वो दे रखे हैं। तो सबसे पहले आप मेरियाना को देखेंगे जो कि सबसे ज़्यादा गहरा है और इसकी स्थिति कहाँ पे है, पैसिफिक ओशियन में है, तो गहराई भी साथ में देखते चलिएगा। मैरियाना ट्रेंच है, उसके बाद टोंगा है, मिंडाओ है, और कौन सा किस ओशियन में पड़ता है ये आपको ध्यान देना है। तो यहाँ अगर ध्यान से देखें तो 11,022 मीटर ये टोटल मेरियाना ट्रेंच की गहराई है। प्रशांत महासागर इसकी लोकेशन है। टोंगा ट्रेंच जो है ये भी प्रशांत महासागर में ही है, मतलब पैसिफिक ओशियन में, और इसकी जो गहराई है वो दस हज़ार आठ सौ बयासी मीटर है। मिंडाओ की अगर बात करें तो ये भी पैसिफिक में ही है। पैसिफिक खुद बहुत बड़ा है और इसके अंदर बहुत गहरे गहरे गर्त पाए जाते हैं, यानी बहुत गहराई वाले गड्ढे जिनको कि ट्रेंच कहा जाता है। तो मिंडाओ की जो गहराई है वो कितनी है, दस हज़ार पाँच सौ मीटर है। इसके बाद अब अटलांटिक की ओर चलते हैं तो अटलांटिक में प्यूर्टो रिको है, इसे आप देख लीजिए, जो पश्चिमी द्वीप समूह वाला एरिया है, वेस्टर्न आइलैंड वाला, वहाँ पे इसकी लोकेशन है। 8380 मीटर इसकी गहराई है। आटाकामा जो ट्रेंच है आपका, ये कहाँ पे स्थित है, प्रशांत में है, पैसिफिक ओशियन में। इसकी गहराई कितनी है, आठ हज़ार पैंसठ मीटर है। उसके बाद नीचे आप रोमशे को देख रहे हैं तो रोमशे का जो लोकेशन है वो दक्षिणी अटलांटिक है, साउथ अटलांटिक ओशियन, और इसकी जो गहराई है वो सात हज़ार सात सौ अट्ठावन मीटर है। सुंडा गर्त जो है ये हिंद महासागर का है, मतलब साउथ इंडियन ओशियन में ये पड़ता है, और इसकी जो गहराई है वो सात हज़ार चार सौ पचास मीटर है। इसे आपने देखा तो जितने महत्वपूर्ण महासागरीय गर्त थे, मतलब ये महत्वपूर्ण है, सिर्फ इतने ही नहीं है और भी हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है उतने दिए हुए हैं।
ये हमने देखा। अब इसके बाद जो अगला नंबर है वो है भारत के समुद्र तटीय राज्य संघ शासित प्रदेश। इन सब के बारे में, मतलब राज्य है और उनकी तटरेखा यानी जो कोस्ट लाइन है वो कितनी लंबी है वो दी हुई है। तो देखिए अंडमान निकोबार द्वीप समूह ये है पहले, और इसकी जो कोस्ट लाइन है वो कितनी है, एक हज़ार नौ सौ बासठ किलोमीटर लंबी है। इसके बाद गुजरात को देखिएगा तो ये दूसरे नंबर पे है, एक हज़ार दो सौ चौदह दशमलव सात जीरो किलोमीटर इसकी तटरेखा है। आंध्र प्रदेश को अगर देखें, ये सब तटवर्ती राज्य भारत के या केंद्र शासित प्रदेश है, तो आंध्र प्रदेश का यहाँ अगर देखा जाए तटरेखा का तो नौ सौ तिहत्तर दशमलव सात जीरो किलोमीटर है। तमिलनाडु की जो तटरेखा है वो नौ सौ साठ है, नौ सौ साठ दशमलव नौ जीरो किलोमीटर। इसके बाद महाराष्ट्र की जो तटरेखा है वो छः सौ बावन दशमलव छः जीरो किलोमीटर है। अब देखिए यहाँ पर तटरेखा कितनी मात्रा में है, मतलब उसकी लंबाई नहीं पूछेगा, यहाँ ये पूछेगा कि इन राज्यों में किसकी ज़्यादा है, मतलब किसकी लंबी है और किसकी छोटी है, इस प्रकार से क्वेश्चन आ सकता है, या सबसे लंबी किसकी है, सबसे छोटी किसकी है। इसके बाद केरल को देखिएगा तो केरल की जो तटरेखा है उसकी लंबाई कितनी है, पाँच सौ उनहत्तर दशमलव सात जीरो किलोमीटर है। इसके बाद ओडिशा को देखिए, यहाँ पे है ओडिशा, इसकी जो तटरेखा है वो चार सौ सत्तावन दशमलव जीरो जीरो यानी चार सौ सत्तावन किलोमीटर की है। कर्नाटक को अगर देखें तो दो सौ अस्सी किलोमीटर इसकी तटरेखा है। वेस्ट बंगाल को अगर देखा जाए तो एक सौ सत्तावन दशमलव पाँच जीरो किलोमीटर इसकी तटरेखा है। लक्षद्वीप को अगर देखें तो इसकी जो तटरेखा है वो एक सौ बत्तीस किलोमीटर है। गोवा को अगर देखा जाए, ये सब राज्य जो है तटवर्ती हैं, तो गोवा की जो तटरेखा है वो एक सौ इक्यावन किलोमीटर लंबी है। पुडुचेरी की जो तटरेखा है, इसे ध्यान से देखिएगा, ये इकतीस किलोमीटर लंबी है। और दमन और दीव, इसकी जो तटरेखा है वो सत्ताईस, यहाँ आप ध्यान से देख रहे हैं, इसकी जो तटरेखा है वो कितनी लंबी है, ये सत्ताईस दशमलव दो जीरो किलोमीटर लंबी है। इतना हमने देखा। तो कुल भारत की तटरेखा हम लोग देखते हैं वो कितनी है, सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः जीरो किलोमीटर, ये पूरी तटरेखा की लंबाई है। इतना हमने देखा, समुद्र से लगा हुआ हिस्सा। ये देखने के बाद अब आगे चलते हैं। यहाँ देखिए, ये दस महारत्न कंपनियों के नाम दिए हैं, उनकी स्थापना का वर्ष दिया है और उन्हें महारत्न की कैटेगरी में कब डाला गया ये दिया हुआ है और उनके हेडक्वार्टर दे रखे हैं। तो इतनी सारी चीज़ें देखते हैं। यहाँ पहले आपका इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी ये, जिसे कि आप आईओसी के तौर पे देखते हैं, ये वाली कंपनी है। इसकी स्थापना का वर्ष जो है वो उन्नीस सौ चौंसठ है, ये इस्टेब्लिशमेंट का ईयर है और ये वाला जो है ये महारत्न कैटेगरी में इसको डाले जाने का वर्ष है। तो दो हज़ार दस में इसे महारत्न का दर्जा प्राप्त होता है। इसका मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में है। इसके बाद नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन यानी एनटीपीसी की बात हो रही है, तो एनटीपीसी की स्थापना का वर्ष है उन्नीस सौ पचहत्तर और इसे महारत्न कैटेगरी में डाला गया दो हज़ार दस में। नई दिल्ली इसका भी हेडक्वार्टर है। इसके बाद ओएनजीसी है यानी oil and natural gas corporation, तो इसका जो स्थापना का वर्ष है वो उन्नीस सौ छप्पन है यानी बहुत पहले, और दो हज़ार दस में इसको महारत्न का दर्जा प्राप्त होता है, बहुत देर हो जाती है, और देहरादून इसका हेडक्वार्टर है। उसके बाद चलते हैं आगे, तो यहाँ देखिए steel authority of India limited ये है, तो उन्नीस सौ तिहत्तर ये इसकी स्थापना का वर्ष है, दो हज़ार दस में इसको महारत्न का दर्जा प्राप्त होता है। नई दिल्ली इसका मुख्यालय है। कोल इंडिया लिमिटेड उन्नीस सौ पचहत्तर इसकी स्थापना का वर्ष है, दो हज़ार ग्यारह इसकी महारत्न में डाले जाने का वर्ष है, मतलब श्रेणी में डाले जाने का वर्ष है। कोलकाता इसका हेडक्वार्टर है। और भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी जो भेल है, यहाँ आप देख रहे हैं, इसकी स्थापना का वर्ष है उन्नीस सौ चौंसठ यहाँ नीचे आप देख रहे हैं, और 2013 में इसे महारत्न का दर्जा प्राप्त होता है। नई दिल्ली इसका मुख्यालय है। इसके बाद और भी है, तो यहाँ gas authority of India limited है, इसे आप गेल कहते हैं। उन्नीस सौ चौरासी इसकी स्थापना का वर्ष है। 2013 में इसे महारत्न का दर्जा प्राप्त होता है। न्यू दिल्ली इसका हेडक्वार्टर है। भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के नाम से, मतलब जो भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन है उसके बारे में कहा जा रहा है, 1977 इसकी स्थापना का वर्ष है। 2017 में इसको महारत्न का दर्जा प्राप्त होता है। मुंबई इसका हेडक्वार्टर है। हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन, ये आप देख रहे हैं, तो इसकी स्थापना का वर्ष है उन्नीस सौ चौहत्तर, दो हज़ार उन्नीस में इसे महारत्न का दर्जा प्राप्त होता है। मुंबई इसका मुख्यालय है। उसके बाद power grid corporation of India limited, ये आप देख रहे हैं, तो power grid corporation of India का जो स्थापना का वर्ष है वो है उन्नीस सौ नवासी और इसे महारत्न की कैटेगरी में डाले जाने का वर्ष है 2019। इसका जो मुख्यालय है वो गुड़गांव यानी गुरुग्राम में है। इसे हमने देखा। यहाँ तक देखने के बाद अब जो चौदह नवरत्न कंपनियां हैं, ये तो हमने महारत्न को देखा है जो कि दस है टोटल। अब इसके बाद चौदह नवरत्न कंपनियां हैं, उनके नाम देखेंगे और उनका इस्टेब्लिशमेंट का जो ईयर है उसको देखेंगे। तो पहले आपका महानगर टेलीफोन निगम लिमिटेड है, जिसे कि आप एम टी एन एल कहते हैं, उन्नीस सौ छियासी इसकी स्थापना का वर्ष है। इसके बाद भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बेल है, ये आप देख रहे हैं, उन्नीस सौ चौवन इसकी स्थापना का वर्ष है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी हाल जिसको कहा जाता है या हेल, ये 1940 में स्थापित हुआ था। राष्ट्रीय खनिज विकास निगम यानी एन एम डी सी, इसकी जो स्थापना का वर्ष है वो उन्नीस सौ अट्ठावन है। उसके बाद ग्रामीण विद्युतीकरण निगम लिमिटेड यानी आर ई सी एल, इसकी जो स्थापना का वर्ष है वो उन्नीस सौ उनहत्तर है। इसके बाद नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी यानी नालको, ये आप देख रहे हैं, तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी है इसकी स्थापना का वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी है। इसके बाद पावर कॉरपोरेशन, माफ कीजिएगा, पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन जो है पी एफ सी, इसकी स्थापना का वर्ष कौन सा है, उन्नीस सौ छियासी है, यहाँ पर आप देख रहे हैं। इसी क्रम में आगे चलते हैं तो यहाँ पर देखिए भारतीय नौवहन निगम की बात की जा रही है यानी एस सी आई, तो ये जो साई है या एस सी आई है इसकी स्थापना का वर्ष है उन्नीस सौ इकसठ। नेवेली, यहाँ नीचे आप देख रहे हैं नेवेली लिग्नाइट कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी एन एल सी, और इसकी स्थापना का वर्ष है उन्नीस सौ छप्पन। इसके बाद ऑयल इंडिया लिमिटेड जो है इसका शॉर्टकट भी ऑयल है, तो इसकी स्थापना का वर्ष है उन्नीस सौ उनसठ। उसके बाद राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड यानी जो रिन है यानी आर आई एन एल, और इसकी स्थापना का वर्ष है उन्नीस सौ बयासी। इसके बाद इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड यानी ई I L आपको दिखाई दे रहा है ठीक नीचे यहाँ पर, ये आप देख रहे हैं, तो इसकी स्थापना का वर्ष क्या है, उन्नीस सौ पैंसठ है। इसके क्रम में नीचे चलिए तो इसमें कंटेनर कॉर्पोरेशन, कॉर्पोरेशन निगम लिमिटेड इसका नाम आता है। तो कंटेनर कॉर्पोरेशन निगम लिमिटेड की जो स्थापना का वर्ष है वो कौन सा है, उन्नीस सौ अट्ठासी है। और राष्ट्रीय भवन निर्माण कॉर्पोरेशन लिमिटेड यानी एन बी सी सी, इसकी स्थापना का वर्ष है उन्नीस सौ साठ। तो यहाँ तक हमने इस वीडियो को आधा अभी कंप्लीट किया है, अभी और बचा हुआ है, लेकिन तब तक के लिए नमस्कार, और इस वीडियो के जो और पार्ट हैं वो आते रहेंगे।